हेलो बच्चों, मेरा नाम Pawan Gupta, team physics CLC Sikar. DCM test series for JEE preparation, test number four, overall test number four और ये फिजिक्स का सेकंड टेस्ट था जिसमें हमने कवर किया है topic Newton's law of motion, friction, work power energy. Paper काफी इजी था। आई होप आप लोगों ने JEE मेंस और एडवांस के क्वेश्चंस को अच्छे से अटेम्प्ट किया होगा और जो भी आपकी कमियां पेपर में रही है सॉल्यूशन के दौरान उनको समझें और आगे से उन कमियों को ना करें, उन जो भी आपकी गलतियां रही उनको दूर करने की कोशिश करें। शुरुआत करते हैं JEE मेंस पार्ट से। पहला क्वेश्चन, इसमें आपको पुलिस गिवन है और दो ब्लॉक लटकाए गए हैं, एक तो सिंपल एक ऑब्जेक्ट है और एक रॉड के फॉर्म में ऑब्जेक्ट है, ठीक है, एल लेंथ की। तो ये शुरुआत में ऑब्जेक्ट यहाँ पे है, ये पूछ रहे हैं कितने टाइम में ऑब्जेक्ट इस रॉड के ऊपर वाले पॉइंट को क्रॉस कर जाएगा, ठीक है। अब इसको सॉल्व करने के लिए देखो, अगर ये ऑब्जेक्ट ऊपर आ रहा है तो उसका कुछ ना कुछ तो एक्सेलरेशन होगा ही सही, ठीक है, और ये रॉड भी नीचे जा रही होगी, है ना। अब देखना, यहाँ ऑब्जेक्ट का एक्सेलरेशन मैंने मान लिया ए, रॉड का मैंने मान लिया बी। अब इसमें और कौन कौन से फोर्स हैं, इधर लगेगा एम जी, है ना, इधर लगेगा टेंशन, वही टेंशन इधर लगेगा पूरी रस्सी में, लेकिन इसमें टेंशन कितना आएगा, टी बाई टू, ठीक है। तो क्योंकि हमें पता है इस वाली रस्सी में टी बाई टू टेंशन आएगा, तभी तो ये पुली पे भी नेट फोर्स जीरो आएगा, है ना। तो देखो ऑब्जेक्ट के लिए बात करें तो ऑब्जेक्ट के लिए ऊपर की तरफ चलाना है, मतलब कि T माइनस एम जी बराबर एम ए। रॉड के लिए अगर बात करें तो रॉड के लिए क्या हो जाएगा, M G minus T by two बराबर एम बी। ये दो इक्वेशन। अब एक कंस्ट्रेंट की इक्वेशन बनाते हैं। अगर ये ऑब्जेक्ट ए से ऊपर आएगा तो ये जो रस्सी है ये इधर ए कम होगी तो इधर ए से बढ़ेगी, मतलब पुली भी ए से नीचे आएगी। तो देखो केवल इस पुली को देखना है ना, ये पुली जो है वो ए से नीचे आ रही है, इधर से ये बी से नीचे आ रहा है, है ना। अब पुली का ए से नीचे आने का मतलब क्या हुआ कि जो रस्सी के दोनों एंड है वो ए से नीचे आएंगे। तो एक कंस्ट्रेंट की इक्वेशन क्या बनेगी बेटा, कंस्ट्रेंट की इक्वेशन बनेगी ये बी रस्सी की लंबाई बढ़ाना चाह रहा है, दोनों ए कम करना चाह रहे हैं, जो बढ़ाता है वो पॉजिटिव, जो घटाता है वो नेगेटिव, ऐसे। तो इससे आ जाएगा टू ए बराबर बी। ये मेरे पास थर्ड इक्वेशन, फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड। अब इन तीनों इक्वेशन को सॉल्व करके आपको सबसे पहले तो ए और बी निकालना है। तो शुरुआत कैसे करेंगे सॉल्व करने की, सबसे पहले इक्वेशन थ्री में ए की वैल्यू डाल दो वन से, तो T minus M G upon M, इधर कितना हो जाएगा बी, बी की वैल्यू क्या आ जाएगी M G minus of T by two upon M, ठीक है। तो ये टू ए और बी इस तरह से हम इसको पुट करेंगे। अब इसको सॉल्व करना है तो एम से एम तो कट जाएगा, कितना आएगा two M minus of two M G M G minus of T by two, तो ये कितना हो जाएगा five T by two three M G, तो टी कितना हो जाएगा six by five M G. अब T six by five M G आ गया, तो इससे आप ए की वैल्यू निकालो, तो इक्वेशन वन से ए कितना आ जाएगा टी माइनस एम जी यानी कि six by five M G minus of M G divide by M यानी कि जी बाई फाइव, ये क्या आ जाएगा एक्सेलरेशन ऑफ ए। अब कंस्टेंट की इक्वेशन से बी कितना आ जाएगा ट्वाइस ऑफ ए यानी कि टू जी बाई फाइव। अब देखो, अब यहां पे आपने दोनों के एक्सेलरेशन निकाल ली, यहां तक तो आपको एनएलएम काम में लेना था। अब आपको बताना है टाइम कि कितने टाइम बाद ये रॉड के ऊपरी एंड पे आ जाएगा ऑब्जेक्ट। तो यहां आपको कंसेप्ट काम में लेना है रिलेटिव मोशन का। देखो कैसे, मैं इधर सॉल्व कर देता हूं। ये रॉड आ रही है बी के एक्सेलरेशन से, ऑब्जेक्ट यहां से ए के एक्सेलरेशन से जा रहा है और टोटल लेंथ कवर करना है रिलेटिव में एस एल। तो रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट के, अ, कितना है और you relative कितना है वो इक्वेशन में पुट कर दो, plus half A relative T square. Relative displacement L, U relative zero है क्योंकि सिस्टम रेस्ट में था। रिलेटिव एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा A plus B T square, तो टी कितना हो जाएगा two L upon A plus B. A plus B कितना आएगा, अब देखो ए और बी तो अपन ने निकाल लिया, अब आपको टाइम निकालना है। तो टाइम के लिए क्या करना है, S relative equals to U relative T plus half A relative T square. अब देखो रॉड जो है वो बी एक्सेलरेशन से नीचे जा रही है, ऑब्जेक्ट ए एक्सेलरेशन से ऊपर आ रहा है, है ना। तो अपने पास क्या आएगा यहाँ पे, एस रिलेटिव तो है एल, भाई दोनों को मिलके एल डिस्टेंस ही तो कवर करना है। You relative कितना है zero T plus half A plus B T square, तो टी कितना हो जाएगा two L upon A plus B, क्या आ जाएगा टू एल, ये हो जाएगा थ्री जी बाई फाइव, तो ये कितना हो जाएगा ten L upon three G. Okay, तो ये आ गया अपना फर्स्ट ऑप्शन। ओके बेटा, तो ये आपका फर्स्ट का सॉल्यूशन है ना। एक बार आप बीच में से स्क्रीनशॉट ले लेना, मैंने इसको दो पार्ट में कर दिया ना स्क्रीन एडजस्ट करके। अगला आता है सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि आपको एक सिस्टम है उसको ए से एक्सेलरेट किया जाता है, तो आपको बता रहा है मैक्सिमम कंप्रेशन क्या होगा। तो देखो अपन मैक्सिमम कंप्रेशन की बात करते हैं तो उसका मतलब क्या होता है कि रिलेटिव वेलोसिटी जीरो होनी चाहिए स्प्रिंग के दोनों एंड्स की। अब इस प्लेटफॉर्म के रिलेटिव देखेंगे तो इस ऑब्जेक्ट पे क्या लगेगा, एक स्यूडो फोर्स लगेगा। अब ये स्यूडो फोर्स इसको कंप्रेस करेगा, तो अब केवल स्यूडो फोर्स जितना डिस्प्लेस इसको करवाएगा प्लेटफॉर्म के रिलेटिव ऑब्जर्वेशन अब सारा, तो उतना ही एनर्जी इसमें स्टोर हो जाएगी। मतलब मान लो कि यहां से अब केवल इसको ऐसे सोचो है ना। मान लो कि कोई प्लेटफॉर्म नहीं है, केवल स्यूडो फोर्स मानने के बाद अब भूल जाओ कि कोई प्लेटफॉर्म भी है, एक फोर्स लग रहा है एम ए, मान लिया वो इसको एक्स डिस्टेंस कंप्रेस करवाएगा, है ना। अब ब्लॉक की स्पीड पहले जीरो थी तो मैक्सिमम कंप्रेशन पे भी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी ना। इसका मतलब जितना स्यूडो फोर्स ने वर्क किया उतना स्प्रिंग वर्क करेगी, क्योंकि ओवरऑल काइनेटिक एनर्जी जीरो है, है ना। मतलब मैं सब रिलेटिव बात कर रहा हूँ, प्लेटफॉर्म के रिलेटिव। तो स्यूडो फोर्स का वर्क कितना हो जाएगा, M A into X. Spring का वर्क कितना हो जाएगा, हाफ के एक्स स्क्वायर। तो एक्स कितना हो जाएगा यहाँ पे, two M A by K. तो ये मेरे पास सेकंड ऑप्शन आ जाएगा, है ना। अब यहाँ पे आप जो बोल रहे हो, आपको कंफ्यूजन आ रहा हो सर रिलेटिव वेलोसिटी जीरो कैसे है, ये वेलोसिटी जीरो कैसे है, तो ध्यान रखना मैं रिलेटिव बात कर रहा हूँ। अब ये पूरा डायग्राम मैंने किसके रिलेटिव बनाया बेटा, ये डायग्राम मैंने बनाया विद रेस्पेक्ट टू प्लेटफॉर्म जो मूव कर रहा है, क्योंकि प्लेटफॉर्म के रिलेटिव ही तो हमें मैक्सिमम कंप्रेशन बताना है। ओके, तो ये हो गया अपना कंसेप्ट। अगला आता है थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन में आपको एक स्प्रिंग दी हुई है और स्प्रिंग को इतना खींच के रखा हुआ है, तो आपको रिलीज करने के बाद इस बीड को, यहाँ पे बी पॉइंट पे एक बीड है, उसको रिलीज करने के बाद कितना इसमें नॉर्मल रिएक्शन आएगा वो बताना है, ठीक है। तो देखो अब यहाँ पर ये ऑब्जेक्ट है, सबसे पहले स्प्रिंग का स्प्रिंग कांस्टेंट दिया हुआ है, ये स्प्रिंग की लेंथ को मैं एल मान लेता हूं, इधर से आर, ये भी कितना होगा आर, तो ये बन गया आइसोसेलेस ट्रायंगल, तो ये भी बनेगा 30 और ये बनेगा 120। तो साइन रूल क्या कहता है, सबसे पहले तो L upon sine 120 is R upon sine 30, तो एल कितना हो जाएगा रूट थ्री आर. तो एक्सटेंशन कितना आएगा स्प्रिंग में, एल माइनस एल नॉट, है ना। अब एक्चुअल लेंथ को माइनस करना है अभी वाली लेंथ में से, तो ये आएगा root three minus one R, तो ये एक्स आ गया। तो स्प्रिंग फोर्स कितना आएगा बेटा, स्प्रिंग फोर्स आएगा के एक्स, के की वैल्यू ये दी हुई है, तो इसको जब आप root three plus one M G R को मल्टीप्लाई करोगे इससे root three minus one R C, तो देखो ये आर से आर तो कट जाएगा, ये कितना आएगा टू एम जी, तो टू एम जी आएगा स्प्रिंग का फोर्स, है ना। अब ध्यान से समझना, अब मैं यहां बना रहा हूं, स्प्रिंग का फोर्स लग रहा है ऐसे, एम जी लग रहा है ऐसे, है ना, और ये सेंटर, ठीक है। अब हमें ये पता है कि अगर ये एंगल 30 है तो ये एंगल, ये 120 है तो ये इधर 60 बनेगा, ये 90 बनेगा, तो ये कितना बचा 30, और ये भी कितना है 30। तो अब इन दोनों फोर्स के कंपोनेंट रेडियस के अलोंग कितना आएंगे, वो कंपोनेंट लेने हैं। देखो कौन से कंपोनेंट, एक तो इस एफ एस का कंपोनेंट और एक इस एम जी का कंपोनेंट। इन दोनों कंपोनेंट्स को कौन बैलेंस करेगा, इन दोनों कंपोनेंट्स को नॉर्मल बैलेंस करेगा। बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पे नॉर्मल किस किस को बैलेंस करेगा, नॉर्मल बैलेंस करेगा F S cos 30 plus M G cos 30। F S कितना है two M G root three by two, M G root three by two, तो ये हो जाएगा three M G root three by two. ये हो गया मेरा फोर्थ ऑप्शन। कोई कंफ्यूजन बेटा इसमें? अगला आता है fifth, uh, fourth question. Fourth question में देखो आपको यहाँ पे एक्सेलरेशन जो है वेज का राइट साइड दिया हुआ है और वेज जो है उसके रिलेटिव ऑब्जेक्ट रेस्ट पे है, ठीक है। तो देखो आपको बताना है कि कितना फ्रिक्शन इस पे लग रहा होगा। चलो देखते हैं इस पे क्या लगेगा वेज के रिलेटिव, स्यूडो फोर्स। भाई वेज के रिलेटिव रेस्ट में है ना, वेज के रिलेटिव, तो वेज के रिलेटिव मतलब आपको क्या लगाना है फिर इसमें apply pseudo force, F P apply हो जाएगा, ठीक है। तो स्यूडो फोर्स लग जाएगा। अब इस स्यूडो फोर्स के देखो कंपोनेंट करेंगे तो एक कंपोनेंट इधर आएगा एफ पी कॉस 30, ये 30 है तो ये भी 30 बनेगा, है ना। इधर क्या आ जाएगा एफ पी साइन 30, इधर क्या आएगा एम जी का कंपोनेंट एम जी साइन 30 और ये आएगा एम जी कॉस 30, ठीक है। अब एम जी साइन 30 कितना हो जाएगा एम जी बाई टू, ये हो जाएगा root three by two M G, हो गया। और ये कितना हो जाएगा, अब देखो इसने बोला है कि, अ, जो एक्सेलरेशन है वो रूट थ्री जी है, तो ये वाला कितना आ जाएगा M root three G cos thirty root three by two, तो ये आएगा थ्री एम जी बाई टू। अब देखो three M G by two pseudo force इसको ऊपर धकेलना चाह रहा है, स्यूडो फोर्स का कंपोनेंट, एम जी साइन 30 इसको नीचे लाना चाह रहा है, बट फिर भी नीचे नहीं आ रहा है, है ना, मतलब ऊपर नहीं जा रहा। देखो ऊपर वाला फोर्स डोमिनेटिंग है ना, तो ये ऊपर नहीं जा रहा, मतलब फ्रिक्शन नीचे लगा होगा इसमें, तो इसका मतलब इसमें स्टैटिक फ्रिक्शन किसको बैलेंस करेगा, जो भी एक्सटर्नल फोर्स बचा। क्या बचा external force, M A cos 30 minus M G sine 30। M A cos 30 कितना हो जाएगा इस केस में, थ्री एम जी बाई टू, और ये हो जाएगा M G by two. तो ये कितना आएगा मेरे पास, एम जी। इसका मतलब इसमें जो फ्रिक्शन लगेगा वो लगेगा एम जी के बराबर, फर्स्ट ऑप्शन। कोई दिक्कत बेटा इसमें? ओके, तो ये सिंपल सा आपको ये देखना था कि एक्सटर्नल फोर्स कितना है, उसको ही फ्रिक्शन फिर बैलेंस करेगा। आगे बढ़ते हैं फोर्थ पे, फोर्थ के बाद फिफ्थ पे, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन में आपको एक सिस्टम दिया हुआ है और आपको बताना है कि बी का एक्सेलरेशन क्या होगा। देखो मान लिया इस रस्सी का टेंशन टी आ रहा होगा, ठीक है, तो अब यहाँ पे इस ब्लॉक का एफबीडी बनाओ तो क्या आ जाएगा, इसका एक्सेलरेशन मान लेता हूं ए और इसका मान लेता हूं बी, तो एफ माइनस टू टी बराबर टू एम इंटू ए, दूसरा क्या आ जाएगा थ्री टी बराबर टू एम इंटू बी, ठीक है। अब इसमें कंस्ट्रेंट की इक्वेशन क्या कहती है, देखो ये दोनों एंड्स ए से आगे जाएंगे, इधर तीन एंड पी से पीछे आएंगे, तो कंस्ट्रेंट की इक्वेशन बन जाएगी minus of two A plus of three B बराबर जीरो। ये फर्स्ट इक्वेशन किसके लिए बनाई मैंने, ए के लिए, दूसरी बी के लिए और तीसरी कंस्ट्रेंट, स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट, है ना भाई। ये ब्लॉक ए से आएगा तो रस्सी के ये दोनों सिरे जो हैं, देखो रस्सी के सिरों को देखना है ना, ये ए से आगे जाएगा, ये भी ए से आगे जाएगा। ब्लॉक बी इधर से आ रहा है बी एक्सेलरेशन से, तो ये तीनों सिरे भी बी से आगे जाएंगे। ये दोनों बढ़ाने का काम कर रहे हैं इसलिए पॉजिटिव, अच्छा ये दोनों बढ़ाने का काम कर रहे हैं इसलिए पॉजिटिव, बी तीनों घटाने का काम कर रहे हैं इसलिए नेगेटिव, तो टू ए बराबर थ्री बी, है ना, ये तीसरी इक्वेशन। अब देखो बच्चों यहाँ वैल्यू पुट करेंगे तो टू ए हो जाएगा F minus two T by two M, ये हो जाएगा three three T by two M. तो देखो ये कितना आ जाएगा two F minus of four T बराबर नाइन टी, इसका अंदर टी कितना आ जाएगा टू एफ बाई थर्टीन। अब इस डेटा को आप इक्वेशन टू में पुट करेंगे तो बाई टू क्या आएगा आपके पास, देखो टू से बी की वैल्यू क्या आएगी three T by two M, तो three by two M T की वैल्यू डालेंगे two F by thirteen, two से टू खत्म, तो ये कितना आएगा three F by thirteen M. ये आपका three F by thirteen M second answer. Okay बेटा, तो फिफ्थ का क्वेश्चन, फिफ्थ का आंसर क्या आएगा सेकंड। फिर कंफ्यूजन इसमें, आगे बढ़ते हैं सिक्स्थ में। सिक्स्थ में देखो आपको वेलोसिटीज जो है वो बतानी है इसमें, तो वेलोसिटीज गिवन और उनका रिलेशन बताना है। तो हमेशा याद रखो स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट में जो वेलोसिटीज लेते हैं वो हमेशा स्ट्रिंग के अलोंग लेते हैं। तो ये v का वो कंपोनेंट लो जो इधर अलोंग this string है और ये कंपोनेंट वो जो अलोंग the string आएगा। अब देखो जो कंपोनेंट घटाता है वो नेगेटिव होता है, जो बढ़ाता है वो पॉजिटिव होता है, और दोनों कंपोनेंट जितना ये घटाएगा उतना ही दूसरा वाला बढ़ाएगा भी सही। तो मेरे पास v1 by we to क्या आ जाएगा, Cos theta two by cos theta one. तो ये मेरा थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ओके बेटा, आते हैं हम हमारे सेवन क्वेश्चन पे। सेवन क्वेश्चन में आपको यहाँ पे एक फोर्स दिया हुआ है और पार्टिकल जो है वो जीरो जीरो से टू फोर जीरो तक जाता है, तो आपको फोर्स ने कितना वर्क किया बताना है। देखो यहाँ पे ध्यान रखना z कंपोनेंट में कोई चेंज नहीं आया, मतलब z डायरेक्शन का डिस्प्लेसमेंट तो जीरो है ना, और फोर्स में केवल j और k कंपोनेंट है। तो सबसे पहले देखो यहाँ पे dx डिस्प्लेसमेंट कितना आ रहा है x में टू, dy कितना आ रहा है फोर और dz कितना आया जीरो, है ना। तो वर्क कैसे निकालेंगे अपन, F x dot d x, F y dot d y और F Z dot D Z. अब देखो x डायरेक्शन में तो कोई फोर्स ही नहीं है, डिस्प्लेसमेंट तो है बट फोर्स का x कंपोनेंट नहीं है, तो फोर्स का x कंपोनेंट नहीं होने से यहाँ ये x कंपोनेंट का वर्क जीरो है। y कंपोनेंट क्या है, three x y minus five z dot d y, okay, और z component four z but d z zero है, है ना। तो देखो ये जीरो, अब dz खुद जीरो है ना, ये dz खुद जीरो है, इस वजह से ये भी जीरो। अब यहाँ पे देखना थ्री, अब मैं y के रिलेटिव इंटीग्रेट कर रहा हूं तो मुझे x को y के टर्म्स में पुट करना है, तो y के टर्म्स में कितना पुट करूंगा, root y y minus five z की वैल्यू हमेशा जीरो है ये, तो अल्टीमेटली मेरे पास आएगा y की power three by two dot d y, three आगे इंटीग्रेशन y की लिमिट क्या है जीरो से चार, तो ये हो जाएगा y की power five by two upon five by two three zero से चार, तो ये कितना हो जाएगा three into two by five four की पावर फाइव बाई टू, ठीक है, ये आ गया टू बाई फाइव उधर लिख दिया मैंने ना, तो ये जाएगा सिक्स बाई फाइव, तो ये जाएगा टू की पावर थर्टी, फोर की पावर फाइव बाई टू यानी कि टू की पावर फाइव मान लो, तो थर्टी टू आ जाएगा, थर्टी टू इंटू सिक्स है ना, तो ये हो जाएगा one ninety two by five. Okay, तो आपका सेवंथ का क्या आ जाएगा फोर्थ ऑप्शन। कोई कंफ्यूजन बेटा यहाँ तक? अगला आता है एट्थ। एट्थ में अगेन आपको एक कंस्टेंट बताना है, एक बार इसका सॉल्यूशन नोट कर लें, है ना, ये सॉल्यूशन नोट कर लें। आगे बढ़ते हैं एट्थ पे। एट्थ में आपको बताना है block A is moving horizontally with velocity VA, find the velocity of block B at the instant as shown in figure. देखो अगेन वही कंस्टेंट लगाना है, हमें पता है B ऊपर जाएगा, ये तो पता ही है, तो इसकी वेलोसिटी का वो कंपोनेंट लो जो रस्सी के अलोंग आएगा, कॉस थीटा, और इसको थीटा मान लो। तो देखो ये B दोनों तरफ से घटाने का काम करेगा ना इसको, तो माइनस ऑफ टू बी बराबर V plus V A cos theta बराबर जीरो, तो B कितना आ जाएगा V by two cos theta. अब कॉस थीटा कहाँ से लिखूँगा मैं, ये ट्राइंगल से निकाल लूँगा ना, base x upon hypotenuse x square plus h square, तो ये कितना हो जाएगा x V A two x square plus h square. Third option आ जाएगा मेरा एट्थ का। इसमें कोई कंफ्यूजन? इसके बाद आता है नाइन्थ क्वेश्चन। चलो नाइन्थ क्वेश्चन की बात करते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है बेटा, है ना, काफी कंसेप्चुअल क्वेश्चन है। इसमें देखो आपको एक ब्लॉक है, उसका मास है 100 किलो, एक पर्सन जो है वो खुद 60 किलो का है, वो रोप को इस तरह से रखता है और खुद उसको उठाता है, ठीक है। He climb the rope with acceleration five G by four relative to rope. देखो अब ब्लॉक का वेट कितना है, 100 किलो, मतलब कि 1000 है ना। इसका कितना है one fifty, one six hundred, six T है ना। अब देखो ये बोल रहे कि रस्सी के रिलेटिव ये फाइव जी बाई फोर से ऊपर चढ़ रहा है, मान लिया इसका एक्सेलरेशन ए रहा होगा, ठीक है, और ये ब्लॉक जो है वो उसको भी ये बी एक्सेलरेशन से ऊपर खींच रहा होगा, है ना। तो देखो ये ब्लॉक बी इधर से बी से ऊपर उठेगा तो इसका अंदर रस्सी इधर नीचे बी से जाएगी ना, तो रस्सी के रिलेटिव जो एक्सेलरेशन आएगा वो हो जाएगा ए प्लस बी, है ना। ये बात इसमें काम की है बेटा, बहुत ज्यादा काम की है ना। तो यहाँ पे इन्होंने रिलेटिव एक्सेलरेशन, देखो अब क्या होगा, पर्सन तो ए से ऊपर चढ़ रहा है, ब्लॉक इधर बी से ऊपर जा रहा है, इसलिए जो रस्सी है वो भी तो यूँ बी से नीचे आएगी ना। तो रस्सी के रिलेटिव एक्सेलरेशन रिलेटिव जो होगा पर्सन का वो क्या हो जाएगा, ए प्लस बी। इसकी वैल्यू फाइव जी बाई फोर दी गई है। ये यहाँ कंस्टेंट की इक्वेशन में ही दिमाग लगाना था बेटा, ये तीसरी इक्वेशन सबसे पहले बना रहा हूं मैं, है ना, कंस्टेंट वाली। अब बाकी पर्सन के लिए बनाएँगे तो पर्सन के लिए इक्वेशन क्या बनेगी, टी माइनस सिक्स हंड्रेड बराबर सिक्सटी ए, है ना। ब्लॉक के लिए इक्वेशन क्या बनेगी, टी माइनस हजार हंड्रेड बी। अब ये यहाँ पे जो डेटा है, और तीसरी कंस्टेंट की इक्वेशन क्या बनेगी, कंस्टेंट और रिलेटिव दोनों को काम में लिया अपन ने वैसे, तो इसकी इक्वेशन बनेगी ए प्लस बी बराबर फाइव जी बाई फोर। तो इन तीनों इक्वेशन में डेटा पुट करेंगे, ए का T minus six hundred upon sixty plus T minus thousand upon hundred बराबर फिफ्टी बाई फोर। तो T one plus sixty hundred minus ten और माइनस सिक्स टेन और minus ten fifty by four, तो ये हो जाएगा T one sixty sixty into hundred, ये हो जाएगा twenty plus fifty by four, है ना। तो इससे टेंशन कितना आ जाएगा, टेंशन आएगा आपके पास Sixty into hundred upon one sixty, ये कितना आ जाएगा eighty plus forty by four, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे तो ये वन जीरो से वन जीरो कैंसिल आउट, ये फोर से कटेगा पंद्रह बार, है ना। फिर इसके बाद आ जाएगा अपने पास one fifty into one thirty divide by sixteen, है ना। तो इसको सॉल्व करेंगे तो चार से काटेंगे तो चार से रुको, ये दो से कटेगा आठ बार, ये कटेगा सेवेंटी फाइव टाइम्स, ये कटेगा चार बार, ये कटेगा सिक्सटी फाइव टाइम्स, ठीक है। तो इसको सॉल्व करने पे जो आपका आंसर आएगा, देखो ऊपर तो इन्होंने सब जगह फोर एट सेवन फाइव दिया हुआ है तो उसको तो सॉल्व करने की जरूरत नहीं, नीचे अपने फोर बच ही रहा है तो फोर आना चाहिए नीचे, इसका मतलब मेरा थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। यहाँ कैलकुलेशन करनी नहीं बेटा, बस ऑप्शंस देखने, ऑप्शन बड़े प्यारे दिए हुए हैं, ऐसे प्यारे ऑप्शन जब हो ना तो ऑप्शन देखने का मन करता है और करना चाहिए, एग्जाम में यही स्मार्टनेस होती है, ठीक है भाई। ऊपर तो सॉल्व करके मैं यही तो लाऊँगा, तो सॉल्व भी क्यों करूँ, नीचे डिवाइड बाय फोर आ रहा, अब उसको काटना नहीं है तो इसका मतलब फोर तो बचेगा, ठीक है। तो मेरा थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो रहा है। आगे बढ़ते हैं टेंथ पे। टेंथ में आपको स्मॉल ब्लॉक दिया हुआ है जिसको आपने एक रफ इंक्लाइनेशन पे रखा हुआ है, है ना। लिफ्ट जो है वो ऊपर की तरफ कांस्टेंट वेलोसिटी जा रही है और ब्लॉक स्लाइड नहीं कर रहा है। देखो इस तरह का एक केस दिया हुआ है, ये एक इंक्लाइन है, इस पे एक ब्लॉक रखा हुआ है, लिफ्ट कांस्टेंट स्पीड से ऊपर जा रही है। देखो कांस्टेंट स्पीड है, ऊपर जाने पे स्यूडो फोर्स हमेशा नहीं लगता, जब एक्सेलरेशन हो तब लगता है। वेलोसिटी कांस्टेंट है, इसका मतलब स्यूडो एक्सेलरेशन ऑफ लिफ्ट तो जीरो हो गया, तो स्यूडो फोर्स की तो कोई बात ही नहीं होगी। अब देखो एम जी नॉर्मल है ना, इधर से क्या आएगा अपने पास M G cos theta, M G sine theta. अब देखो इसको फिसलाना कौन चाह रहा है, एम जी साइन थीटा, रोकेगा कौन, फ्रिक्शन। तो इसका मतलब friction balances M G sine theta. बात समझ में आ रही? तो फ्रिक्शन यहाँ पे अभी बोल रहे हैं कि टी टाइम में फ्रिक्शन ने कितना वर्क किया। देखो अगर ये एंगल थीटा है तो हमें पता है कि ये भी थीटा होगा, तो वर्टिकल से ये एंगल कितना बचेगा, 90 माइनस थीटा। अब देखो डिस्प्लेसमेंट तो ऊपर की तरफ आ रहा है, तो डिस्प्लेसमेंट आ रहा है ऊपर की तरफ, फ्रिक्शन फोर्स लग रहा है ऐसे, ये एंगल कितना बच रहा है 90 माइनस थीटा। तो वर्क क्या हो जाएगा, friction into displacement into cos 90 minus theta. Friction कितना है M G sine theta, displacement कितना है वी टी, और ये कितना हो जाएगा साइन थीटा। तो क्या आएगा मेरे पास M G V T sine square theta, third option आ जाएगा टेंथ का। ओके बेटा, नोट करो इसको। आगे बढ़ते हैं अपन इलेवेंथ क्वेश्चन में, है ना।
इलेवेंथ क्वेश्चन में आपको ये बोला है कि एक ब्लॉक को आपने रफ इंक्लाइन प्लेन पे जो 45 डिग्री एंगल का उसको ऊपर की तरफ फेंका है, है ना, ऊपर की तरफ प्रोजेक्ट किया उसको, है ना। कुछ टाइम बाद ये बोल रहे हैं कि वापस वो नीचे आ जाएगा, तो जो ऊपर जाने का टाइम वो नीचे आने के टाइम का आधा है, है ना। चलो पहले देखते हैं जब वो ऑब्जेक्ट ऊपर जाएगा तो क्या होगा। मान लिया उसकी इनिशियल वेलोसिटी v थी, है ना, तो यहाँ आते आते वो रुक जाएगा, v final zero हो जाएगी। इस दौरान इसको रोकने का काम कौन कौन करता है, देखो इस पे लगते हैं mg sin theta plus mu mg cos theta, ये इसका रिटार्डेशन है ना, इतना मतलब फोर्स आएगा ना, तो इसको रुकने में देखो अब मैं इक्वेशन लगाऊंगा तो v final equals to u plus a t, तो टाइम कितना हो जाएगा u by a, ये रिटार्डेशन है बेसिकली इसलिए, तो ये आएगा v upon g sine theta plus mu cos theta, ये ऊपर जाने का टाइम है ना, टी अप। साथ में कितना दूर जाएगा तो v square equals to u square plus two a s से करेंगे तो जो डिस्प्लेसमेंट ये कवर करेगा वो आ जाएगा u square upon two a. U square मतलब कि v का स्क्वायर अपॉन टू, ए का मतलब हो जाएगा वही g sine theta plus mu cos theta. अब जब ये वापस नीचे आएगा, देखो जब ये वापस नीचे आएगा तो क्या होगा, इसमें नीचे फिसलाने का काम इसको कौन करेगा, देखो नीचे फिसलाते वक्त इसको mg जो mg sin theta है वो तो इसको चलाने की कोशिश करेगा, बट इसको रोकने की कोशिश कौन करेगा, फ्रिक्शन। तो अब जो इसको एक्सेलरेशन मिलेगा ओवरऑल वो क्या मिलेगा, g sine theta minus of mu g cos theta, इतना ही मिलेगा ना। तो अब इसको नीचे आने में कितना टाइम लगेगा, नीचे आने के लिए इसको वही हाफ एस डिस्टेंस कवर करना है, तो टी कितना हो जाएगा टू एस बाई ए, ठीक है। तो अब इस केस में आपके पास टू एस की वैल्यू ये रही है ना, तो पहले तो ए की वैल्यू लिख दो g sine theta minus of mu cos theta, ये तो ए की वैल्यू। अब एस की वैल्यू क्या है, v square upon two g sine theta plus mu cos theta, ये आ जाएगी अपने पास वैल्यू। इसको जब आप सॉल्व करोगे तो देखो टू से टू तो कट जाएगा, ये कितना आएगा v upon v square का v बाहर, दो g है तो एक g बाहर, अंदर क्या बचेगा root of sine square theta minus mu square cos square theta. ये क्या है मेरे पास, जो नीचे आने का टाइम है टी डाउन, ठीक है। अब इन्होंने बोला कि ये जो टी डाउन है वो आधा है, मतलब जितना नीचे आने का टाइम लग रहा है ऊपर जाने का टाइम नीचे आने के टाइम से आधा था, यानी कि टी अप जो है, है ना, अब इन्होंने क्या बोला है, टी अप जो है वो टी डाउन से क्या है, आधा है, ठीक है। तो टी अप कितना हो जाएगा मेरे पास, v upon g Sine theta plus mu cos theta. ये क्या हो जाएगा, टी डाउन का आधा, यानी कि टी डाउन कितना था, v बाई जी, यही था ना, तो v बाई जी, और ये कितना आ जाएगा, sine square theta minus mu square cos square theta, ये आ गया। अब देखो v बाई जी से v बाई जी काट दो, है ना। अब तुम इसको और सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा मेरे पास two mu, uh, two sine theta plus mu cos theta, root में लिख रहा हूं मैं ना, इसको खोल देता हूं वापस, sine theta minus mu cos theta, इधर क्या आएगा, sine theta plus mu cos theta. अब देखो रूट से ये रूट कटेगा तो फाइनली क्या आएगा मेरे पास, फोर बराबर sine theta plus mu cos theta sine theta minus mu cos theta. अब यहाँ वैल्यू uh, एक बार अपन इसमें साइन थीटा कॉमन ले लेते हैं, तो फोर बराबर क्या रहेगा, one plus mu tan theta और one minus mu tan theta. अब थीटा कितना है इसमें, थीटा आपको दिया हुआ था 45, तो ये तो हो जाएगा 45, यानी कि one plus mu one minus mu is four, तो फोर माइनस फोर म्यू बराबर वन प्लस म्यू, तो थ्री बराबर फाइव म्यू, तो म्यू कितना हो जाएगा बेटा, थ्री बाई फाइव। ओके, तो म्यू बराबर थ्री बाई फाइव। तो इसमें सिंपल सा कंसेप्ट है, आपको पहले तो इक्वेशन ऑफ मोशन से ऊपर जाने का टाइम निकालना है, कितना दूर जाके रुकेगा वो एस डिस्टेंस निकालनी है, है ना। उसके बाद फिर वहां से नीचे आने में कितना टाइम लगेगा, वही एस डिस्टेंस कवर करने में टाइम वो निकालना है। उसके बाद आपका ये टी डाउन जो है वो इतना आ रहा है, है ना। तो टी अप निकाल लिया, टी डाउन निकाल लिया, और उसके बाद फिर आपको क्या करना है, इस टी अप और टी डाउन का रिलेशन को यूज करते हुए फिर सॉल्व करना है मैथमेटिक्स को, है ना। तो थोड़ा सा कैलकुलेटिव क्वेश्चन था लेकिन इजी था। ओके बेटा, आगे बढ़ते हैं हम हमारे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ पे। ट्वेल्थ में देखो एक सिंपल सा कंसेप्ट दिया हुआ है, वो बोल रहे हैं कि एक पर्सन जो है वो एक ऑब्जेक्ट के आधी एनर्जी से मूव कर रहा है, है ना। और बोल रहे हैं कि ऑब्जेक्ट का जो मास है, है ना, एक ऑब्जेक्ट है उसका मास जो है वो एम बाई टू है, पर्सन का मास कितना है एम। तो बोल रहे हैं कि इसकी स्पीड मान लिया कुछ v होगी, है ना, तो ये बोल रहे हैं कि जो पर्सन काइनेटिक एनर्जी है half m v one square, इसकी we to मान लेता हूं। तो ये बोल रहे हैं half m one v one square, ये जो है वो ऑब्जेक्ट की काइनेटिक एनर्जी की आधी है, है ना। एक पर्सन की काइनेटिक एनर्जी हाफ है किससे, उस ऑब्जेक्ट से जिसका मास पर्सन के मास का आधा है, ठीक है। तो ये हो जाएगा half of m by two v two square, एक रिलेशन तो ये। फिर उसने बोला है कि जब पर्सन अपनी स्पीड को एक बढ़ा देता है तो उन दोनों की काइनेटिक एनर्जी सेम हो जाती है। तो half m v one plus one है ना, इसने एक बढ़ाना है ना इसको, तो यहाँ पे half m v one plus one का square is half m by two v two square. अब इन दोनों इक्वेशंस को क्या करोगे आप, डिवाइड कर दो। अब इन दोनों इक्वेशन को जब आप डिवाइड करोगे तो देखो ये पूरी टर्म तो कट जाएगी ना, क्या बचेगा आपके पास, इधर से हाफ एम से हाफ एम कट जाएगा, इसका मतलब मेरे पास बचेगा v one upon v one plus one बराबर वन बाई रूट टू। तो ये होगा we one root two बराबर we one plus one, तो ये जाएगा रूट टू माइनस वन, तो we one कितना हो जाएगा रूट टू माइनस वन। अब रूट टू माइनस वन को आप फिर रूट टू प्लस वन से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दो, तो ये कितना हो जाएगा root two plus one two minus one, कितना आएगा बेटा रूट टू प्लस वन। तो इसका मतलब रूट टू प्लस वन जो है वो इसकी इनिशियल स्पीड थी। ओके, तो ये ट्वेल्थ का अपना फोर्थ ऑप्शन। कोई कंफ्यूजन? आगे आता है थर्टीन। थर्टीन में अब ये बोल रहे हैं कि दो ब्लॉक हैं M one M two mass के, ठीक है, ये एम वन और ये एम टू। ये बोल रहे हैं कि बी जो है वो कांस्टेंट स्पीड से मूव करे, उसके लिए कितना फोर्स लगाना पड़ेगा। देखो अगर बी की स्पीड कांस्टेंट है, मान लो इधर की तरफ, इधर की तरफ ही जाएगा ये तो, तो ए को इधर आना ही पड़ेगा। क्यों? क्योंकि देखो ये रस्सी से बंधा हुआ है ना, रस्सी की लेंथ तो फिक्स रहेगी, तो अगर ये बी इधर जाएगा वी से तो वो वी से इधर आएगा। अब यहाँ पे देखो इनमें स्लाइडिंग हो रही है, तो फ्रिक्शन क्या करेगा, फ्रिक्शन जो है वो ए को तो इधर रोकने की कोशिश करेगा और ये फ्रिक्शन इसको इधर चलाने की कोशिश करेगा, इसको भी रोकने की कोशिश करेगा, फ्रिक्शन दोनों को रोकने की कोशिश करेगा। लेकिन बी पे तो ग्राउंड भी तो फ्रिक्शन लगाएगा एफ टू, बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पे आपको कितना फोर्स लगाना पड़ेगा, आपका जो फोर्स है वो होना चाहिए एफ वन और एफ टू दोनों के बराबर। एफ वन कितना आएगा, म्यू के M one G plus mu के M one plus M two G. अच्छा सॉरी, इसमें आ, मास में कितना आएगा, एफ वन, हाँ M one plus M two, ठीक है। तो अब इस केस में आपके पास यहाँ पे टोटल फोर्स, अच्छा एक टेंशन भी तो है, सॉरी इसमें टेंशन भी है ना, तो टेंशन को भी बैलेंस करना पड़ेगा, टेंशन भी रोक रहा है। अब ए के लिए देखेंगे तो टेंशन किसको, टेंशन किसको बैलेंस करेगा, एफ के को, तो ये जाएगा म्यू के एम वन जी। भाई ए की भी तो स्पीड कांस्टेंट है इसलिए उस पर भी नेट फोर्स जीरो, बी की स्पीड कांस्टेंट है इसलिए उस पर भी। अब देखो एम वन कितनी बार आ रहा है मेरे पास, म्यू के three M one plus M two G, तो मेरा आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन, थर्टीन का फर्स्ट। कोई कंफ्यूजन? इसके बाद आते हैं फोर्टीन पे। फोर्टीन क्वेश्चन की अगर बात करें तो उस केस में एक डायग्राम है ए और बी, इसमें टेन के जी और फाइव के जी के दो ब्लॉक है ना, तो ए ये टेन, ये बी फाइव, सी का मिनिमम मास बताना ताकि वो फिसलने से रोक दे। तो देखो इसको चलाने वाला फोर्स कितना सिस्टम को फिफ्टी, रोकने वाला फोर्स कौन सा होगा, फ्रिक्शन, ये एम मास मान लिया, मतलब कि म्यू टेन प्लस एम जी जो है वो जस्ट इस पचास को कैंसिल कर दे, है ना। तो इसका मतलब म्यू की वैल्यू point two, ten plus M ten बराबर फिफ्टी, तो एम कितना आ जाएगा इसमें, आ, ये आ जाएगा आपके पास टू, पच्चीस माइनस दस पंद्रह, तो एम बराबर आएगा फिफ्टीन के जी, फोर्थ ऑप्शन, फोर्टीन का फोर्थ। ओके, उसके बाद आते हैं फिफ्टीन पे। फिफ्टीन में आपको देखो यहाँ पर एक टेन के जी मास का प्लैंक दिया हुआ है, है ना, उसके ऊपर एक फाइव के जी का ब्लॉक रखा हुआ है, है ना। प्लैंक और जमीन के बीच में कोई फ्रिक्शन नहीं है, ब्लॉक और जमीन के बीच, प्लैंक के बीच में पॉइंट फाइव कोएफिशिएंट है। तो आपको बताना है दो सेकंड में ब्लॉक पे फ्रिक्शन कितना काम करेगा। देखो ऑब्वियसली बात है, पहली बात तो कि फ्रिक्शन ही तो इस ब्लॉक को आगे चला रहा है और फ्रिक्शन इस प्लैंक को रोकने की कोशिश कर रहा है, तो ओवरऑल सिस्टम में फाइव केजी तो आगे आ रहा है ना, इसका मतलब फ्रिक्शन का वर्क फाइव केजी पे तो होगा पॉजिटिव और जीरो नहीं होगा, ये भी कंफर्म है। तो नेगेटिव वाला ऑप्शन और ये तो गलत हो गए। जीरो वर्क क्यों नहीं आएगा, क्योंकि ब्लॉक आगे चल रहा है, फ्रिक्शन ही चला रहा है, इसलिए पॉजिटिव वर्क आएगा, नॉन जीरो, जीरो से ज्यादा। तो ये दो ऑप्शन तो गलत हो गए। अब बचे दो, अब देखते हैं, चलो एक्सेलरेशन सिस्टम का कितना आएगा। सिस्टम अगर साथ चलेगा तो उसको मिलेगा टेन ये फोर का एक्सेलरेशन। अब देखते हैं कि फ्रिक्शन की लिमिट क्या है इसमें, पॉइंट फाइव इंटू फिफ्टी यानी कि पच्चीस। अब पच्चीस के फ्रिक्शन की वजह से इस ऊपर वाले ब्लॉक को फाइव के जी वाले को मैक्सिमम, इसको ए नाम देते हैं, ए को मैक्सिमम कितना एक्सेलरेशन मिल पाएगा, पच्चीस डिवाइड बाई पांच बराबर पांच। इसका मतलब ये हुआ बेटा कि जो ए का एक्सेलरेशन मैक्सिमम पॉसिबल है वो पांच है, यहां कितना मिल रहा है चार, तो चार से तो चल सकता है, कोई दिक्कत नहीं, इसका मतलब साथ साथ चलेगा, है ना। इसका मतलब एक्सेलरेशन ऑफ सिस्टम जो है वो ए के मैक्सिमम पॉसिबल एक्सेलरेशन से कम है, इसका मतलब ये दोनों साथ साथ चलेंगे। तो इसका मतलब इस पूरे सिस्टम का जो एक्सेलरेशन वो चार रहेगा। तो बताओ डिस्प्लेसमेंट कितना आएगा, हाफ ए टी स्क्वायर से निकाल लो, हाफ फोर, दो सेकंड में बताना है, इसका मतलब आठ मीटर डिस्प्लेसमेंट। फ्रिक्शन कितना लगेगा, फ्रिक्शन उतना ही लगेगा जितना रिक्वायर्ड है। देखो पच्चीस न्यूटन मत लगा देना, जितना रिक्वायरमेंट है उतना लगाना है, बीस न्यूटन लगेगा। बीस न्यूटन का फ्रिक्शन, आठ मीटर का डिस्प्लेसमेंट, तो वर्क कितना आ जाएगा, फ्रिक्शन इनटू डिस्प्लेसमेंट, बीस इंटू आठ कितना होगा बेटा, वन सिक्सटी जूल। तो ये मेरा फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो गया, है ना, फिफ्टीन में। अगला आता है सिक्सटीन। ओके, सिक्सटीन में आपको यहाँ पे एक मास दिया हुआ है, है ना, उसकी वेलोसिटी जो है वो इस तरह से दी हुई है। तो आपको बताना है कि वर्क जीरो से एक्स तक डिस्प्लेस करने में कितना आएगा। तो देखो अपने पास फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, force sorry force dot D X, ये होता है वर्क का फॉर्मूला। फोर्स को मैं क्या लिखूंगा, m into A D X, M A को मैं क्या लिखूंगा, v d v by d x d x, ये आ गया। तो अब इस केस में मेरे पास जो वर्क आएगा है ना, वो इस तरह से आ रहा है। अब एक बार क्या करेंगे अपन यहाँ पे, अब देखो इसके बाद हमें इसमें डेटा पुट करना है, तो कैसे करेंगे, सबसे पहले v आपको कितना दिया हुआ है, k x की पावर फाइव बाई टू। अब मुझे क्या रिक्वायरमेंट है, dv by dx की रिक्वायरमेंट भी है, तो इसको डिफ्रेंशिएट कर लो, k five by two x की पावर थ्री बाई टू। अब इन दोनों का वैल्यू यहाँ पुट कर दूंगा, तो m v की वैल्यू कितनी बेटा, k x की power five by two, dv by d x कितना है, k five by two x की पावर थ्री बाई टू और dx। ठीक है, अब देखो k स्क्वायर m को तो मैं बाहर निकाल लेता हूँ, k square m five by two को बाहर निकाल लिया, अंदर क्या बचेगा, x की power four dot d x, zero से x तक इंटीग्रेट करना है। इसका मतलब वर्क क्या आ जाएगा, five by two M K square X की पावर फाइव अपॉन फाइव। तो वर्क जो है वो एक्स की कितनी पावर पे डिपेंड कर रहा है बेटा, फर्स्ट ऑप्शन पे, ठीक है, एक्स की पावर फाइव पे। तो सिक्सटीन अच्छा क्वेश्चन था। अगला आता है सेवनटीन। सेवनटीन की बात करते हैं तो इस केस में आपको यहाँ पे एक मोमेंटम पी और काइनेटिक एनर्जी के वाला एक पार्टिकल है ना, ग्रेविटेशनल फोर्स जीरो ऐसे मीडियम में जा रहा है, फिर एफ इस पे फोर्स लग रहा है जो प्रारंभिक संवेग के लंब होते हैं, मतलब कि मोमेंटम के परपेंडिकुलर थे। तो टी टाइम बाद इसकी एनर्जी क्या होगी? देखो सिंपल सी बात है, इनिशियल वेलोसिटी v मान ली, फोर्स जो है वो परपेंडिकुलर है, तो टी टाइम बाद ये इसकी फाइनल वेलोसिटी v dash होगी। तो v dash के लिए आपको दोनों कंपोनेंट निकालने पड़ेंगे, vx भी और vy भी। तो vy क्या हो जाएगा, zero plus A Y into T, यानी कि f by m into T, ये तो हो जाएगा vy component, ठीक है, और vx क्या हो जाएगा, v। तो नेट काइनेटिक एनर्जी के लिए half m v dash square ये करना पड़ेगा, इसके लिए half m v x square plus v y square, half m क्या हो जाएगा, we x यानी कि वी का स्क्वायर, वी वाई क्या हो जाएगा, ए वाई टी का स्क्वायर। अब देखो हाफ एम वी स्क्वायर को मैं कॉमन ले लेता हूं, तो ये क्या हो जाएगा वन प्लस ए वाई क्या हो जाएगा F by M T by V square. Half M V square को मैं क्या बोलूंगा के, अंदर क्या आ जाएगा one plus M, M into V क्या हो जाएगा पी, तो एफ टी बाई पी का स्क्वायर। तो ये हो जाएगा मेरा फर्स्ट ऑप्शन, तो फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। कोई कंफ्यूजन बेटा? आते हैं हम हमारे एटीन्थ क्वेश्चन पे, ठीक है। अब एटीन्थ क्वेश्चन में एक बार इसे नोट करें, एटीन्थ क्वेश्चन में आपको यहाँ पे एक ब्लॉक दिया हुआ है ना, वो ब्लॉक को आपने दो तरह की स्प्रिंग से बांधा हुआ है, के वन और के टू वाले से, है ना, चारों ही पैरेलल में। आपने टू एक्स डिस्टेंस इसको डिस्प्लेस करवा के छोड़ दिया। फिर जब ये x और x बाई टू से गुजरेगा तो इसकी काइनेटिक एनर्जी का रेशियो, देखो जब ये x से गुजरेगा ना तो जो पोटेंशियल में लॉस आया वही तो कन्वर्ट होगा। तो पोटेंशियल पहले कितनी थी, half K one plus K two, ऐसी दो दो है ना, तो टू और आ जाएगा इंटू टू एक्स स्क्वायर, ये पहला माइनस एक्स स्क्वायर ये बात का। इसी तरह से ये वाली काइनेटिक एनर्जी क्या आ जाएगी, delta P half twice of K one plus K two, two x square minus x by two का स्क्वायर। तो देखो इसका जब रेशियो लोगे, ये जो लॉस आया वही ये रेशियो आएगा, तो ये सब तो कट जाएंगे, ये पूरा कट जाएगा सिस्टम। तो क्या बचेगा इधर, तीन माइनस दो वन बाई फोर, है ना भाई। इसको भी आप ऐसे लिख दो, फोर माइनस वन, तीन आठ माइनस एक डिवाइड बाई चार, तो चार तीन बारह divide by seven, just a minute. तो काइनेटिक एनर्जी बताना है तो loss in potential equals to gain in kinetic, है ना। तो ये आएगा आपके पास, अच्छा सॉरी यहाँ भी तो फोर ही आएगा ना, फोर, तो ये आ जाएगा फिफ्टीन सिक्सटीन, है ना। तो ये कितना आएगा मेरे पास, फोर माइनस एक, और ये आ जाएगा four minus one by four, है ना। तो ये आ जाएगा आपके पास ट्वेल्व और बाई फिफ्टीन, तो ये कितनी बार कट जाएगा मेरे पास, फोर बाई फाइव, तो फोर बाई फाइव इसका रेशियो आ जाएगा फोर्थ ऑप्शन। ओके, तो ये आपका यहाँ पे जो सेक्शन ए था जिसमें आपको सिंगल चॉइस क्वेश्चन दिए गए थे वो कंप्लीट होते हैं। I hope आपने यहाँ तक के क्वेश्चन को इजीली हैंडल किया होगा। आते हैं हमारे सेक्शन बी पे। सेक्शन बी में आपको यहाँ पे एक प्लेटफॉर्म दिया हुआ है, वो प्लेटफॉर्म जो है वो इस तरह से कांस्टेंट वेलोसिटी से जा रहा है और उस पर देखो बहुत भारी प्लेटफॉर्म है ना, और एम मास के एक ऑब्जेक्ट रख दिया। देखो भारी प्लेटफॉर्म का मतलब ये हुआ कि जब आपने इसको रखा ना तब इसकी स्पीड जीरो थी, प्लेटफॉर्म आगे जा रहा है और इसकी स्पीड जीरो है, तो रिलेटिवली ये ब्लॉक पीछे रहना चाहेगा। तो फ्रिक्शन किधर लगेगा, फ्रिक्शन लगेगा इस पे आगे। कौन सा लगेगा बेटा, काइनेटिक। उतना ही काइनेटिक फ्रिक्शन प्लेटफॉर्म पे पीछे तो लगेगा, लेकिन वो कोई रिटार्डेशन क्रिएट नहीं कर पाएगा प्लेटफॉर्म में। क्यों? क्योंकि प्लेटफॉर्म बहुत भारी है, है ना। तो इस वजह से अब इसमें ये बोल रहे हैं कि प्लेटफॉर्म के रिलेटिव कितना ये चलेगा अगर फ्रिक्शन कोएफिशिएंट पॉइंट टू हो तो। तो देखो ये कब तक चलेगा ऐसे, जब तक कि इसकी वेलोसिटी और प्लेटफॉर्म की वेलोसिटी इक्वल ना हो जाए। तो इस केस में देखो ये तब तक चलेगा जब तक फाइनली इसकी वेलोसिटी भी फोर ना हो जाए, तब तक ये कुछ एस डिस्प्लेसमेंट कवर कर लेगा, ठीक है। तो प्लेटफॉर्म के रिलेटिव है ना, प्लेटफॉर्म के रिलेटिव ये मान लो इतना चल लेगा तब तक, ठीक है। तो अब इस केस में हमें ये देखना है कि v बराबर u plus A T, यही है ना। V कितना लाना आपको, या simple v square equals to u square plus two s से कर लेते हैं, v square equals to u square plus two a s. अब देखो v relative कितना, आ, v कितना आएगा इसका फोर, इनिशियल कितना था जीरो, एक्सेलरेशन कितना हो जाएगा mu m g by m, और डिस्प्लेसमेंट आपसे पूछा है तो ये कितना हो जाएगा टू, म्यू कितना है पॉइंट टू टेन एस सिक्सटीन, तो एस कितना आ जाएगा आपका सिक्सटीन अपॉन फोर बराबर फोर। मतलब ये प्लेटफॉर्म के रिलेटिव कितना चलेगा, फोर मीटर चलेगा, है ना। अब इसमें चाहे आप प्लेटफॉर्म के रिलेटिव बोल दो या ग्राउंड के रिलेटिव बोल दो, वो एक ही बात है। क्यों? क्योंकि प्लेटफॉर्म में तो रिलेटिव एक्सेलरेशन आया नहीं ना, इसलिए तो प्लेटफॉर्म चलता जाएगा अपने से, वो बाद में चार मीटर ग्राउंड के रिलेटिव भी चलेगा। अगला आता है टू। टू में आपको यहाँ पे ये बताना है कि ए का ब्लॉक जो है, ए ब्लॉक फोर के जी का, बी और सी का मास तीन तीन किलो है, तो इसको रिलीज करने के बाद सी का एक्सेलरेशन क्या होगा। देखो इसका मास तो एम जी तीन तीन किलो है ना, तो इस पे लगेगा थर्टी, इस पे लगेगा थर्टी। ये टेंशन अगर टी है और ये टेंशन टी है, अगर ये बी से नीचे आ रहा है तो ये भी बी से नीचे आएगा, बट यहाँ कितना आ जाएगा टू टी, तो यहाँ कितना आएगा टू टी, ये कितना है फोर टी, तो ये कितना है ए से ऊपर जाएगा मान लिया, है ना। तो सबसे पहले इक्वेशन बनाएंगे टू टी माइनस फोर टी बराबर फोर इंटू ए। ये किसकी इक्वेशन बनी, ए की। बी और सी में से किसी एक की बना लो, तो थर्टी माइनस टी बराबर थ्री बी। अब कंस्टेंट की इक्वेशन देखना, ये ए से ऊपर आ रहा है तो पुली भी ए से नीचे जाएगी, पुली ए से नीचे आ रही है और ये टू बी से इधर आ रहा है, तो देखो ये दोनों ऊपर वाले एंड ए से नीचे आएंगे, ये दोनों बी से नीचे आएंगे, सी और बी, है ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि minus of two A plus of two B बराबर जीरो। ये कौन सी इक्वेशन है, कंस्टेंट की, यानी कि टू ए बराबर टू बी, यानी कि ए बराबर B. Third equation value put कर दो, two T minus of forty upon four, thirty minus T बराबर थ्री, तो ये कितना हो जाएगा इस केस में six T minus one twenty, one twenty minus of four T, तो ये कितना हो जाएगा टेन, टेन टी बराबर टू फोर्टी, तो टी कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर। अब टी ट्वेंटी फोर आते हैं आपको क्या बताना है, सी का एक्सेलरेशन बताना है, तो सी का एक्सेलरेशन कितना हो जाएगा थर्टी माइनस ट्वेंटी फोर बराबर three into A, six by three कितना हो जाएगा टू, ए मतलब सॉरी बी, है ना, तो बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये कौन सी इक्वेशन यूज करी मैंने, बाई टू, तो बी आ जाएगा मेरे पास टू। तो सी और बी दोनों के एक्सेलरेशन टू आएंगे डाउनवर्ड। कोई कंफ्यूजन इसमें बेटा? आगे बढ़ते हैं अपन थर्ड क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन में आपको एक पावर दिया हुआ है जो कि फोर टी क्यूब के हिसाब से है। पार्टिकल की स्पीड टी जीरो से वी, टी जीरो पे वी बराबर जीरो है, फोर सेकेंड बाद आपको स्पीड बतानी है। तो देखो पावर की वजह से जितना वर्क होगा वो सब डेल्टा के में कन्वर्ट होगा, ये तो हमें पता है, यानी कि डेल्टा के बराबर P dot D T. Delta K कितना हो जाएगा half M V square minus U square. P की वैल्यू क्या है four T cube dot D T, इसका मतलब हो जाएगा four T four by four, limit zero से फोर से ही कटेगा, तो चार चौक सोलह और सोलह, हाफ मास कितना है चार, वी स्क्वायर इनिशियल जीरो थी, चार से इसको उड़ाओ चार बार, तो v बराबर सोलह, तो v आएगी सिक्सटीन। यहाँ पर जस्ट मिनट देखते हैं, मास चार है, v square minus U square, four T cube by four, है ना, टाइम है फोर, फोर की power four into fifty sixteen two, sorry eight ही तो आएगा ना, सिक्सटीन इंटू एट, तो ये कितना हो जाएगा अपने पास रूट में, तो चार और दो आठ और रूट टू। अब रूट टू की वैल्यू कितनी थी, वन पॉइंट फोर, तो एट इंटू वन पॉइंट फोर, आठ चौक बत्तीस, तीन आठ तीन ग्यारह, इलेवन पॉइंट टू। तो आपका आंसर कितना हो जाएगा इलेवन पॉइंट टू थर्ड का। कोई कंफ्यूजन इसमें? अगला आता है हमारे पास फोर्थ का। फोर्थ में आपको यहाँ पर एक थीटा एंगल बताना है डिग्री में। अगर ए का डाउनवर्ड एक्सेलरेशन कितना है जी बाई सिक्स, अगर ए जी बाई सिक्स से नीचे आ रहा है तो वो भी तो जी बाई सिक्स से ऊपर जाएगा, ठीक है। अब इसको कौन चला रहा होगा, two M G sine theta sine thirty, इसको कौन रोक रहा होगा, एम जी साइन थीटा। अब देखो सिस्टम के लिए बात करते हैं, चलाने वाला फोर्स माइनस रोकने वाला फोर्स बराबर टोटल मास कितना चल रहा है इंटू एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन कितना है जी बाई सिक्स का, तो ये हो जाएगा M G minus of M G sine theta बराबर एम जी बाई टू, तो ये आएगा एम जी बाई टू बराबर एम जी साइन थीटा से ये एम जी खत्म, तो थीटा कितना आएगा इसका भी थर्टी, तो थर्टी डिग्री अपना आंसर बन जाएगा फोर्थ का। कोई कंफ्यूजन बेटा इसमें? ओके, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं फिफ्थ में। फिफ्थ में आपको यहाँ पे देखो एक अच्छा सा क्वेश्चन दिया हुआ है विद कंसेप्ट ऑफ मोशन। दो ब्लॉक दिए हुए ए और बी, जिनका मास है फाइव के जी और फोर के जी, है ना। फाइव के जी कौन है, ये ए, और ये बी कितना है फोर के जी। अपन इसको छोड़ रहे हैं बिल्कुल रेस से। ए जो है वो जब तक वन मीटर चलेगा तब तक बी की स्पीड कितनी होगी, जी रूट जी बाई एन है, तो आपको एन बाई टेन बताना है। देखो सबसे पहले तो इनकी स्पीड का रिलेशन निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये जो एम है इसका एम जी साइन थीटा इसको चलाने की कोशिश करेगा, M G sine thirty seven, M G कितना बेटा इसमें fifty into three by five, तो ये आएगा आपके पास थर्टी न्यूटन तो चलाने वाला फोर्स। मान लिया टेंशन रोकने का काम करेगा, ये टेंशन ये टेंशन, तो ये टू टी, ठीक है, और इधर कितना है फोर्टी, तो इसकी वजह से ये मान लिया फोर के जी का ब्लॉक जो है वो ऊपर जा रहा होगा ई एक्सेलरेशन से, और ये मैंने मान, सॉरी इसका एक्सेलरेशन मान लेते हैं ए और इसका मान लेते हैं बी, है ना। तो सबसे पहले ए के लिए लिखेंगे, क्या लिखेंगे, M G sine thirty seven minus T बराबर एम इंटू ए।
तो ये आएगा तीस माइनस टी बराबर पाँच इंटू ए, पहली इक्वेशन। बी के लिए बात करेंगे तो क्या आएगा, two T minus four T बराबर चार इंटू बी, दूसरी इक्वेशन। अब देखो कंस्टेंट को देखना, ये रस्सी ए से बढ़ेगी, ये दोनों हिस्से जो है वो बी से कम होंगे। देखो ये ऐसे है ना, तो ये तो बी से ऊपर जा रहा है, ये बी से ऊपर आ रहा है, ये पुली रेस्ट पे है, है ना, ये दोनों रेंज रेस्ट पे है, ये इधर ए से नीचे जा रहा है, तो कितना हो जाएगा टू बी बराबर ए, ये थर्ड इक्वेशन। अब देखो डेटा पुट करेंगे ना तो टू बी की वैल्यू यहां से डाल दो, two T minus four T upon four, A की value thirty minus T divide by five, तो ये कितना हो जाएगा four T minus four T upon four, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपके पास सॉल्व करने पे, इसको इधर सॉल्व कर दूं है ना, तो ये हो जाएगा टी माइनस टेन बराबर छः minus T by five, six T by five बराबर सिक्सटीन, तो टी कितना हो जाएगा एट्टी डिवाइड बाई सिक्स, ठीक है। टी की वैल्यू एट्टी डिवाइड बाई सिक्स है। अब इसमें टेंशन जब भी आया तो एक्सेलरेशन कितना आएगा, एक्सेलरेशन ए आएगा आपके पास। पहले तो अपन ने टेंशन निकाल लिया, अब जैसे ही टेंशन यहाँ पे आया, एक बार और चेक कर लेते हैं इसको, है ना, टू टी माइनस फोर्टी था ना अपने पास ये, तो फोर्टी बराबर फोर बी, इसको डिवाइड करेंगे तो ये टेन, अच्छा ये इधर टू भी तो है, टू को अपने इधर तो मल्टीप्लाई किया ही नहीं, तो इधर एट्टी हो जाएगा, एट्टी हो जाएगा, तो ये कितना आएगा आपके पास ट्वेंटी, तो ये इधर आएगा ट्वेंटी सिक्स, तो ये आएगा वन थर्टी, वन थर्टी आएगा, है ना। तो वन थर्टी बाई सिक्स ये टेंशन की वैल्यू। अब इस टेंशन से सबसे पहले ए निकालेंगे, तो ए कितना आएगा, ए आएगा मेरे पास thirty minus one thirty by six upon five, तो ये आएगा फिफ्टी बाई थर्टी एक्सेलरेशन, इतने आएगा, है ना। तो ये one eighty minus one thirty fifty, fifty और ये आ जाएगा फाइव बाई थ्री, तो ये तो ए का एक्सेलरेशन आ गया फाइव बाई थ्री, है ना। अब इसमें बी का एक्सेलरेशन क्या आएगा, बी का एक्सेलरेशन आ जाएगा A by two, A by two यानी कि फाइव बाई सिक्स, ठीक है। अब ये बोल रहे हैं कि जब ये एक मीटर चलता है तो एक मीटर चलने में उसको कितना टाइम लगेगा, पहले ये देख लूं मैं। तो ए के लिए मैं सॉल्व करता हूं, इसको एक मीटर चलने में कितना टाइम लगेगा, एस बराबर half acceleration of A T square, तो एक बराबर हाफ एक्सेलरेशन ऑफ ए कितना है five by three T square, तो टी कितना आ जाएगा मेरे पास, टी स्क्वायर आएगा मेरे पास सिक्स बाई फाइव, इतना टाइम। अब इतने टाइम में वो कितनी स्पीड गेन करेगा बी, तो बी का एक्सेलरेशन कितना है मुझे पता है, तो बी कितनी स्पीड गेन करेगा, U plus acceleration of B into T, B की initial speed zero, acceleration of B कितना है बेटा फाइव बाई सिक्स, टी कितना है रूट सिक्स बाई फाइव, तो ये कितना आ जाएगा मेरे पास six by five, twenty five by thirty six, तो ये आया फाइव बाई सिक्स। इसको मैं लिख सकता हूँ टेन बाई ट्वेल्व, इसको मैं लिख सकता हूँ जी बाई ट्वेल्व। तो जी बाई ट्वेल्व मतलब एन की जगह क्या आ रहा है ट्वेल्व, तो एन की जगह आ रहा है ट्वेल्व, तो ट्वेल्व बाई टेन पूछा मुझसे तो, तो ट्वेल्व बाई टेन कितना हो जाएगा वन पॉइंट टू, तो वन पॉइंट टू इसका आंसर आ जाएगा फिफ्थ का, है ना। तो फिफ्थ का आंसर वन पॉइंट टू। ये काफी अच्छा क्वेश्चन था, इसमें आपको कंस्टेंट भी लगाना है, इक्वेशन ऑफ मोशन भी लगानी है, तो काफी अच्छा है, है ना। फिफ्थ के बाद आता है सिक्स्थ। सिक्स्थ में आपको यहाँ पे देखो ग्राफ दिए हुए हैं ना, और उन ग्राफ के हिसाब से आपको वर्क कैलकुलेट करना है टोटल, ठीक है। तो देखो सबसे पहले फोर्स के एक्स कंपोनेंट का वर्क कैसे निकालेंगे आप, F X dot D X. F X की इक्वेशन क्या लिखोगे आप, इसको देखो ten plus three by four x, ये है एफ एक्स। तो इसका इंटीग्रेशन करोगे तो F X dot D X, इससे आपको वर्क मिल जाएगा एक्स कंपोनेंट का। तो कितना आ जाएगा ten plus three by four x dot d x. Integration की लिमिट क्या है जीरो से फोर, तो ये कितना हो जाएगा टेन, जीरो से फोर, तो टेन और ये forty plus six, forty six. Forty six work किसका है एक्स कंपोनेंट का, इसमें कोई कंफ्यूजन है क्या, फोर्टी सिक्स वर्क तो ये आ गया। अब उसके बाद वाई कंपोनेंट को देखते हैं। तो देखो वाई कंपोनेंट की इक्वेशन क्या हो जाएगी, फोर्स की स्लोप कितना है ट्वेंटी, स्लोप इंटरसेक्शन ट्वेंटी, स्लोप कितना रहेगा minus of four by three into y. अब इसमें काम की बात देखना बेटा कि वाई कंपोनेंट जो है ना वो फाइव से ट्वेंटी हो रहा है, मतलब वाई का कोऑर्डिनेट तो बढ़ रहा है, लेकिन फिफ्टीन तक फोर्स पॉजिटिव, उसके बाद फोर्स नेगेटिव हो जाएगा। तो फिफ्टीन तक तो फोर्स पॉजिटिव वर्क करेगा, उसके बाद फोर्स नेगेटिव वर्क करेगा। तो मैं इसको दो पार्ट्स में तोड़ता हूं, पहले फाइव से फिफ्टीन का और फिर फिफ्टीन से ट्वेंटी का। तो इसको डॉट डी वाई कर देता हूं, फाइव से फिफ्टीन का वर्क पहले निकाल लूं तो twenty, fifteen minus five, four by three y square by two, तो वाई स्क्वायर यानी कि फिफ्टीन का स्क्वायर, मैं डायरेक्ट लिमिट डाल रहा हूँ बेटा उसमें ना इंटीग्रेशन में, बाई टू, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा दो सौ चार बटा तीन, दो सौ पच्चीस माइनस पच्चीस यानी कि दो सौ बटा दो, यानी कि सौ, चार सौ बटा तीन, तो तो 400 200 प्लस 400 बटा तीन, ये तो उसका 15 तक वर्क। फिर 15 से 20 का वर्क कैसे निकालूंगा, 20 minus four by three y dot D Y, है ना, 15 से 20, ये नेगेटिव वर्क आएगा ना, तो देखते हैं 20 20 माइनस 15, फिर फोर बाई थ्री, अच्छा सॉरी यहाँ तो माइनस आएगा ना, ओके ओके ये तो माइनस है बेटा, माइनस, तो ये माइनस, तो ये कितना आएगा टू हंड्रेड बाई थ्री। अब इसको सॉल्व करेंगे तो ये कितना रहेगा वाई स्क्वायर बाई टू, यानी कि one by two y square, बीस का स्क्वायर चार सौ माइनस दो सौ पच्चीस, ठीक है। तो ये कितना आएगा आपके पास 100, है ना, एक बार इसको देख लेते हैं, 100 माइनस ये कितना आएगा टू बाई थ्री और one seventy five, one seventy five का डबल यानी कि तीन सौ पचास डिवाइड बाई तीन, ये कितना आ जाएगा माइनस फिफ्टी बाई थ्री। तो देखो two hundred by three, fifty by three, तो ये कितना बचेगा डेढ़ सौ बाई थ्री, है ना। तो इसका मतलब एक्स कंपोनेंट का वर्क तो आ रहा है मेरे पास कितना 46, वाई कंपोनेंट का वर्क आ रहा है डेढ़ सौ बटा तीन। अब आपको बताना है इसमें इतना तो वर्क आ ही गया ना, अब आपको इसमें z कंपोनेंट का वर्क बताना है। Z कंपोनेंट का वर्क कैसा आएगा, z कंपोनेंट में डिस्प्लेसमेंट कम हो रहा है 12 से 0 और फोर्स भी नेगेटिव है, तो डायरेक्ट एरिया निकाल दो। ये एरिया कितना आ जाएगा मेरे पास हाफ, अच्छा आप एरिया से भी कर सकते थे, वैसे कोई दिक्कत नहीं, हाफ इंटू ट्वेल्व इंटू सिक्सटीन, तो ये कितना आएगा, ये आएगा भाई ऑब्जेक्ट भी इधर ही जा रहा है, देखो डिस्प्लेसमेंट भी नेगेटिव, फोर्स भी नेगेटिव, इसलिए वर्क पॉजिटिव आएगा एक्स कंपोनेंट का, है ना। तो अब इस केस में क्या हो जाएगा मेरे पास, ये आएगा 6, तो 96, तो 96 ही आ जाएगा। तो टोटल कितना हो जाएगा देखो 96, ये हो जाएगा 50, तो 96 और ये कितना हो जाएगा 46, और सबको जोड़ोगे ना तो 96 और 46 142 प्लस 50, ये हो जाएगा 192। 192 टोटल वर्क आ रहा है। अब इसने बोला है कि टोटल वर्क अगर W तो W by ten कितना हो जाएगा 192 डिवाइड बाई 10 यानी कि 19.2, है ना। अच्छा वैसे आप इंटीग्रेशन के डायरेक्ट एरिया से भी कर सकते थे, कोई दिक्कत नहीं है ना, उससे भी बन जाएगा। ओके, तो यहां तक अपना ये सॉल्व होता है सिक्स क्वेश्चन। अगला इसमें सेवन क्वेश्चन लास्ट जो आता है JEE मेंस वाले पार्ट का, उस पर आते हैं। बच्चों बात करते हैं सेवन्थ क्वेश्चन की। सेवन्थ क्वेश्चन में आपको एक स्मूथ सरफेस दी हुई है और इसमें आपको 100 न्यूटन का फोर्स दो ब्लॉक पे लगाया गया है, है ना। कुछ टाइम बाद ए की स्पीड 2 और बी की स्पीड 4 हो जाती है। ए 10 सेंटीमीटर स्ट्रेच होता है ना, मतलब ए 10 सेंटीमीटर आगे जाता है अपने इनिशियल पोजीशन से। तो देखो ए कितना आगे गया, डिस्प्लेसमेंट ऑफ ए 10 सेंटीमीटर। तो इस पे जो स्प्रिंग फोर्स ने कितना वर्क किया, देखो हमें पता है वर्क डन बाय ऑल क्या होता है, डेल्टा के। ए पे कौन कौन वर्क कर रहा है, तो फोर्स कर रहा है F into S, spring force कर रहा होगा वर्क बराबर half mass of A velocity of A का square minus initial velocity of A square, ऐसे लिखेंगे। फोर्स कितना है, डिस्प्लेसमेंट कितना है, टेन सेंटीमीटर है, मीटर में कन्वर्ट कर लो, minus work done by F S, mass of A कितना है, मास ऑफ ए है टू के जी, वेलोसिटी ऑफ ए कितना है टू, तो चार, ये कितना हो जाएगा दस, तो work done by F S चार माइनस टेन माइनस फोर यानी कि सिक्स। अच्छा यहाँ ध्यान रखना ये केवल मैग्नीट्यूड आ रहा है, मैंने ऑलरेडी माइनस साइन लिया हुआ ना, इसका मतलब मैग्नीट्यूड आ रहा है सिक्स, मतलब नेगेटिव सिक्स जूल का वर्क होगा। तो अपन को खाली वैल्यू पूछी वैसे भी, तो अपना आंसर क्या बन जाएगा जीरो सिक्स। ओके बेटा, तो यहाँ पे आपका मेंस वाला पार्ट का डिस्कशन कंप्लीट होता है। एक बार नोट करें यहाँ तक बेटा सारा। बच्चों हम आते हैं हमारे पार्ट टू JEE एडवांस के पार्ट पे, पैराग्राफ वन सेक्शन एम बात करते हैं। इसमें आपको एक टेन के जी का एक इस तरह का ऑब्जेक्ट दिया हुआ है, है ना, टेन के जी का एक क्रेट दिया हुआ, ब्रैकेट दिया हुआ है और एक टेन के जी का ब्लॉक उस पर रखा हुआ है। हमने एक फोर्स एफ इस तरह से अप्लाई किया हुआ है। तो आपको भी ये बताना है कि अगर एफ की वो मैक्सिमम वैल्यू ताकि इन दोनों में कोई रिलेटिव मोशन ना हो। देखो पहले तो पूरे सिस्टम को अगर देखूं तो पूरा सिस्टम जो है उसमें ये जो है ये एफ जो है वो एक तरह का एक्सटर्नल फोर्स है, है ना। तो सिस्टम का एक्सेलरेशन क्या आएगा बेटा, सिस्टम का एक्सेलरेशन आएगा एफ बाई एम नेट। जो कॉमन एक्सेलरेशन आएगा वो आएगा F by five plus ten यानी कि एफ बाई फिफ्टीन। अब थोड़ा सा एफबीडी बना के देखते हैं कि किसको कौन चला रहा है, है ना। देखो सबसे पहले बात करता हूं मैं यहां पर कि जो टेन के जी है, अब देखो उसको आगे चलना है, लेकिन फ्री बॉडी डायग्राम के हिसाब से इस पे तो फोर्स पीछे आएगा ना, है ना, और इधर से लगेगा टू एफ। अब देखो ये पीछे फोर्स लग रहा है, रस्सी को आप इधर से यूं खींच रहे हो तो ये रस्सी में टेंशन इधर ही तो आएगा, तो टेंशन जो है वो एफ के बराबर आएगा। अब ये टेंशन जो है वो एफ के बराबर है, वो तो ब्लॉक को पीछे खींच रहा है, फिर भी अगर साथ चलना है तो देखो फोर्स सिस्टम ने एक्सेलरेशन किधर दिया, आई केप में, तो इसको आई केप में चलना पड़ेगा ना। इसका मतलब अब इसमें पता है क्या होगा, फ्रिक्शन डोमिनेट करना चाहिए, और ये साथ चल रहे हैं मतलब कौन सा फ्रिक्शन होना चाहिए, स्टैटिक फ्रिक्शन। स्टैटिक फ्रिक्शन अगर टेन के जी के ब्लॉक पे आगे लग रहा है तो ऑब्वियस सी बात है फाइव के जी के ब्लॉक पे किधर लगेगा, पीछे। अब केवल मैं ब्लॉक की बात करता हूं, है ना, तो ब्लॉक की अगर मैं बात करूं तो ब्लॉक के केस में देखो चलाने वाला फोर्स कौन है, फ्रिक्शन, रोकने वाला कौन है, एफ, बराबर mass into acceleration, F S minus F बराबर एम कितना है टेन, एक्सेलरेशन कितना है एफ बाई फिफ्टीन, तो इससे ये आ जाएगा एफ एस बराबर F plus two by three F यानी कि फाइव बाई थ्री एफ। अब देखो एफ की मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो सकती है जब स्टैटिक फ्रिक्शन मैक्सिमम हो, कितना होगा, mu S into mass of A G five by three F. Mu S कितना है पॉइंट फोर, ये कितना है हंड्रेड, फाइव बाई थ्री एफ, तो ये कितना हो जाएगा एफ बराबर ट्वेंटी फोर। मतलब कि 24 न्यूटन तक का अगर आप फोर्स लगाओगे ना तब तक ये सिस्टम साथ चलेगा, है ना। और 10 केजी पे रस्सी इसको पीछे खींचना चाहिए, उसके बावजूद ही आगे जाएगा क्योंकि इसको स्टैटिक फ्रिक्शन चलाएगा। ओके बेटा, और तो देखो मैं एफबीडी बनाता हूं एक बार, है ना। ये 10 केजी का एफबीडी कैसे बनेगा, इस पे टेंशन पीछे है बट स्टैटिक फ्रिक्शन आगे लगेगा, ज्यादा लगेगा। अब ये ब्रैकेट का एफबीडी कैसा बनेगा, देखो ऐसे, ये ब्रैकेट पे टू एफ है ना, देखो ये पॉइंट पे टेंशन टू एफ आएगा ना, तो ये तो एफ के बराबर था, है ना। अब टू एफ इसको चला रहा है, साथ में स्टैटिक फ्रिक्शन इसको रोक रहा है, फिर भी देखो ये ब्रैकेट आगे जा रहा है, तो इसका भी एक्सेलरेशन है और इसका भी एक्सेलरेशन है। तो इन एफबीडीज को देख के मैंने वो इक्वेशन लिखी है ब्लॉक की, ब्रैकेट की लिखना चाहो वो भी लिख सकते थे, है ना। आप चाहो तो ब्रैकेट की इक्वेशन सॉल्व कर लो तो भी आंसर सेम आएगा, ठीक है। अब इसका सेकेंड पार्ट में पूछ रहे हैं क्या कि अगर ऑब्जेक्ट नहीं स्लाइड करे तो मैक्सिमम पॉसिबल एक्सेलरेशन कितना होगा। देखो मैक्सिमम पॉसिबल एक्सेलरेशन के लिए एफ आपको पता है, तो ए मैक्स निकाल लो यहां से ट्वेंटी फोर बाई फिफ्टीन यानी कि एट बाई फाइव यानी कि वन पॉइंट सिक्स, ये इसका मैक्सिमम पॉसिबल एक्सेलरेशन आ जाएगा। तो मैक्सिमम एक्सेलरेशन की वैल्यू क्या आएगी, वन पॉइंट सिक्स। ओके, तो ये आपके दोनों पार्ट इजीली सॉल्व हो रहे हैं। अगला आता है पैसेज टू। पैसेज टू में देखो आपको यहाँ पे एक सिस्टम दिया हुआ है, एक छोटा एक बड़ा ब्लॉक, उसके ऊपर एक छोटा ब्लॉक, दोनों स्पीड आ रहे हैं, स्प्रिंग को कंप्रेस करते हैं, है ना। अब स्प्रिंग को कंप्रेस करते हैं तो आपको ये बताना है कि अगर रिलेटिव मोशन नहीं होता है दोनों में तो maximum possible acceleration of block उस वक्त क्या होगा जब स्प्रिंग का कंप्रेशन मैक्सिमम है। देखो पहले तो एनर्जी कंजर्वेशन से, देखो दोनों में कोई स्लाइडिंग तो हो नहीं रही है, तो सिंपल आप क्या करोगे, एनर्जी कंजर्वेशन से मैक्सिमम कंप्रेशन निकाल लो। मैक्सिमम कंप्रेशन के वक्त क्या होगा, we final zero हो जाएगा, मतलब कि सारी की सारी जो इनिशियल काइनेटिक एनर्जी है वो किस में चली जाएगी, स्प्रिंग में, हाफ के एक्स स्क्वायर। तो इससे एक्स मैक्सिमम कितना आ जाएगा आपके पास, m by m upon K V, ये तो एक्स मैक्सिमम आ गया। इसकी वजह से स्प्रिंग कितना फोर्स लगाएगी, एफ एस मैक्स कितना आएगा, के इंटू एक्स, तो ये आ जाएगा के, है ना, के एक्स के एक्स, ठीक है। अभी इसको इतने रहने दो, है ना। अब इसके बाद इसकी वजह से जो सिस्टम को एक्सेलरेशन मिलेगा वो कितना मिलेगा, एक्सेलरेशन ऑफ सिस्टम जो स्प्रिंग की वजह से आएगा वो कितना आएगा, K X max by M net. M net का मतलब क्या होता है, तो यहाँ के और एम नेट ये वैल्यू पुट करोगे ना तो आपके पास इसका आंसर क्या आ जाएगा, K M plus M X max क्या है, तो ये कितना आएगा आपके पास के, ये मैक्सिमम एक्सेलरेशन आ सकता है सिस्टम का। अब देखो सिस्टम का मैक्सिमम एक्सेलरेशन तो स्प्रिंग की वजह से आ जाएगा, लेकिन लिमिट किसके लिए बनेगी, ये जो ऊपर वाला ब्लॉक है, चलो सिस्टम पे तो आपने स्प्रिंग का फोर्स लगा दिया, इसकी वजह से इसको तो एक्सेलरेशन मिल गया, लेकिन इस ऊपर वाले ब्लॉक को उतना ही एक्सेलरेशन कौन देगा, फ्रिक्शन, है ना। अब ये फ्रिक्शन कौन सा लगेगा, फ्रिक्शन ऊपर वाले ब्लॉक को कितना एक्सेलरेशन दे सकता है, तो ऊपर वाले ब्लॉक का जो मैक्सिमम एक्सेलरेशन आएगा उसकी लिमिट क्या आएगी, फ्रिक्शन की वजह से उसको मैक्सिमम एक्सेलरेशन केवल इतना ही मिल सकता है, कितना, म्यूजी। तो ऊपर वाले ब्लॉक का एक्सेलरेशन म्यूजी से ज्यादा तो हो ही नहीं सकता, और दोनों को अगर साथ रहना है तो सिस्टम का भी मैक्सिमम एक्सेलरेशन म्यूजी ही होना चाहिए। क्लियर है बेटा? तो इसका मतलब यहाँ पे सिस्टम का मैक्सिमम एक्सेलरेशन म्यूजी से ज्यादा नहीं हो सकता। चलो आप सोचोगे सर थर्ड पार्ट में इसकी तो रिक्वायरमेंट नहीं थी, बट फोर्थ पार्ट में इसकी रिक्वायरमेंट है अपने पास। अब देखो फोर्थ पार्ट में क्या बोला है कि अगर दोनों में रिलेटिव मोशन नहीं हो तो के का मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू बतानी है। तो देखो ये जो एक्सेलरेशन है ये कितना है, म्यूजी के इक्वल है ना, तो अब इसको म्यूजी के इक्वल कर दो, ये फर्स्ट इक्वेशन और ये सेकंड इक्वेशन, दोनों को रिलेट करोगे ना तो आपके पास क्या इक्वेशन बन जाएगी। देखो आ, मैं इधर कर देता हूँ इसको, दोनों को रिलेट करेंगे तो क्या आ जाएगा, root of K by M V बराबर म्यू जी, तो के कितना आ जाएगा, Mu g upon V square capital M plus small m, ये के की वैल्यू हो जाएगी। मेरा कौन सा ऑप्शन होएगा बेटा, ये ये हो जाएगा मेरा फोर्थ ऑप्शन, तो इसका मेरा फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कोई कंफ्यूजन इसमें? तो ये आपका पैराग्राफ टू कंप्लीट होता है। आते हैं हमारे सेक्शन बी। सेक्शन बी में आपको क्वेश्चंस दिए हुए एमसीक्यूज, ठीक है। तो देखो पहले क्वेश्चन में आपको यहाँ पे ऑब्जेक्ट्स गिवन है, है ना, दो रस्सियों से बांधे हुए टी वन टी टू उनके टेंशन दिए हुए रस्सियों के। इस ब्लॉक के मास एम और एम है, तो देखो इस पे एम जी नीचे लगेगा, इस पे भी एम जी नीचे लगेगा, एफ फोर्स आपने एम जी लगा दिया। तो देखो टेंशन टी टू जो है वो इधर से F बराबर mg को बैलेंस करेगा, ये इधर से mg आ गया, ये A, ये T2। तो देखो T2 का x कंपोनेंट और y कंपोनेंट दोनों किसको बैलेंस करेंगे? X कंपोनेंट भी mg को बैलेंस करना चाहिए, y कंपोनेंट भी mg को बैलेंस करना चाहिए। तो ये एंगल कितना बन जाएगा 45, दोनों कंपोनेंट इक्वल है, तो ये बीटा जो यहां से बन रहा है फिर बीटा, वो बीटा भी कितना हो जाएगा, तो बीटा तो हो जाएगा 45 डिग्री, ठीक है। और T2 कितना आ जाएगा इससे, T2 आ जाएगा रूट टू एम जी, ठीक है। ये दो वैल्यू तो मैंने यहां से निकाल ली। अब बात करते हैं इसकी, ये मैंने किसका एफबीडी सॉल्व किया था अभी, ये मैंने बी का एफबीडी सॉल्व किया। अब ए के एफबीडी की बात करते हैं, तो ए का एफबीडी देखो कैसे बनेगा, ये इधर से इस पे लग रहा है T1, है ना, इसका खुद का mg लग रहा है, ये इधर क्या लाएगा T2 का x कंपोनेंट जो कि खुद mg के बराबर था, इधर आएगा T2 का y कंपोनेंट जो कि खुद mg के बराबर था। तो अब ये T1 का y कंपोनेंट और ये आएगा T1 का x कंपोनेंट। अब देखो T1 का y कंपोनेंट किसको बैलेंस करेगा, 2mg को। T1 का x कंपोनेंट किसको बैलेंस करेगा, mg को। तो इसका मतलब T1 क्या हो जाएगा मेरे पास 2mg, ये तो y कंपोनेंट और x कंपोनेंट का स्क्वायर, तो T1 कितना आ जाएगा मेरे पास रूट फाइव एम जी, है ना, ये रूट फाइव एम जी आ गया T1 की वैल्यू। अब इसमें साथ में एंगल और पूछा है अल्फा, तो ये एंगल अल्फा है होगा, अगर इधर से इसको मैं अल्फा मानता हूं तो, तो अल्फा क्या हो जाएगा, x component by y component, तो angle T X, angle alpha क्या हो जाएगा अपने पास, टेंशन का x component by y component. तो x कंपोनेंट कितना हो जाएगा इस केस में, है ना, टेंशन का x कंपोनेंट आएगा मेरे पास कितना, mg, y कंपोनेंट कितना आएगा 2mg, तो ये कितना आ जाएगा मेरे पास यहाँ पे one by two tan alpha की वैल्यू, तो टेन अल्फा आ जाएगा पॉइंट फाइव। तो थर्ड सही है, फर्स्ट सही है और T one by T two ये भी सही है ना। तो इस केस में देखो अल्फा जो है वो T one X by T one Y से अगर आप सॉल्व करोगे तो एक्स कंपोनेंट एम जी के बराबर, वाई कंपोनेंट है टू एम जी के बराबर, तो अल्टीमेटली मेरा सिस्टम बैलेंस हो रहा है इस केस में ना। तो टेन इनवर्स हाफ, तो मेरा आंसर क्या आ जाएगा इसमें, टेन इनवर्स हाफ। ओके, कोई कंफ्यूजन नोट करें यहाँ तक। बच्चों हम आते हैं हमारे सेकंड क्वेश्चन पे। सेकंड क्वेश्चन में आपको यहाँ पे एक क्रेट यानी कि पिंजरा दिया हुआ है, उसके अंदर एक पर्सन है, है ना। अब यहाँ पे ये पूरा सिस्टम जो है ना वो एक्सेलरेशन 5 से जो है ना, तो ये एक्सेलरेशन 5 से जो है वो इसको ऊपर की ओर जो है वो लेके जा रहा है ना। तो अब यहाँ पे ये स्टैंड अप हो रहा है ऊपर की तरफ, तो इस केस में 5 के एक्सेलरेशन से ऊपर की तरफ जा रहा है। तो यहाँ पर सबसे पहले तो इसका एक्सेलरेशन 5 है, तो देखो ये टेंशन, ये टेंशन है ना, फोर्स जो भी लगाएगा। इस पर्सन का मास कितना है, पर्सन का मास जो है वो 100 किलो है, मतलब 1000 न्यूटन तो ये है, और इस पिंजरे का मास कितना है 500 न्यूटन। तो देखो इस पूरे सिस्टम को मुझे 5 का एक्सेलरेशन ऊपर देना है, एक्सेलरेशन बराबर 5, तो कितना हो जाएगा टू टी माइनस फिफ्टीन हंड्रेड बराबर वन फिफ्टी इंटू फाइव। तो टू टी बराबर कितना हो जाएगा, टू टी बराबर हो जाएगा ट्वेल्व फिफ्टी, यानी कि टी बराबर कितना हो जाएगा इलेवन ट्वेंटी फाइव। मतलब जितना टेंशन आएगा उतना ही फोर्स इसने ऐसे खींचा होगा इसको पकड़ के, तो फोर्स भी कितना आ जाएगा, टेंशन जितना तो फोर्स आ जाएगा या टेंशन आएगा 1125। अब ये बोल रहे हैं कॉन्टैक्ट फोर्स कितना होगा। कॉन्टैक्ट फोर्स देखो इस केस में ये जो पर्सन है इस पर्सन का एफबीडी बनाते हैं ना, जितना पर्सन रस्सी पे फोर्स लगाएगा रस्सी पर्सन पे उतना ही फोर्स लगाएगी। पर्सन ने रस्सी को नीचे खींचा तो रस्सी पर्सन को ऊपर खींचेगी, तो रस्सी ने पर्सन पे कितना फोर्स लगाया 1125। इसको ऊपर की तरफ उठना है 5 के एक्सेलरेशन से। ग्राउंड इस पे यानी कि फ्लोर इस पे कुछ नॉर्मल रिएक्शन लगा रहा होगा, प्लस इसका कुछ mg है 1000। अब देखो ऊपर की तरफ लगने वाला फोर्स F प्लस N, उसमें से mg को माइनस कर दो बराबर m into A, eleven two five normal minus thousand बराबर कितना है फिफ्टी सॉरी हंड्रेड इंटू पाँच एक्सेलरेशन ये, तो ये कितना हो जाएगा आपके पास नॉर्मल बराबर 500 माइनस वन टू फाइव यानी कि 375। सही है, normal reaction normal contact force हो इतना आ जाएगा। नेट फोर्स ऑन क्रेट कितना आएगा, देखो क्रेट पे नेट फोर्स पूछा है, केवल क्रेट पे, तो देखो क्रेट का एफबीडी बनाओ बस। क्रेट का mg कितना है 500, इसका एक्सेलरेशन कितना है 5, तो क्रेट का नेट फोर्स कितना है, देखो इसका मास तो 50 है ना, तो क्रेट पे नेट फोर्स कैसे निकालेंगे, एफ नेट होता है मास इंटू एक्सेलरेशन, तो ये मिला क्या जाएगा 50 इंटू फाइव टू फिफ्टी। तो सही बात है, है ना, क्रेट पे नेट फोर्स तो सिंपल मास इंटू एक्सेलरेशन से कर दो, तो इसका सेकंड का क्या हो जाएगा 2 3 4 करेक्ट, कोई कंफ्यूजन इसमें। इसके बाद आता है अपने पास थर्ड। थर्ड में आपको यहाँ पे देखो एक ब्लॉक पे 4 न्यूटन का फोर्स लगाया अपन ने, है ना, ये ब्लॉक छोटा एम वाला कितना है 2 केजी, इस पे 4 न्यूटन का फोर्स लगा दिया और 4 केजी है ना, ग्राउंड का कोई फ्रिक्शन नहीं है, इनके बीच में फ्रिक्शन कोएफिशिएंट जो है वो आपको 0.1 और 0.8 दिया हुआ। तो सबसे पहले एफ एस निकाल लो, एफ एस कितना आएगा, F S limit पॉइंट वन इंटू कितना आएगा, ट्वेंटी का नॉर्मल यानी कि टू, काइनेटिक कितना आएगा पॉइंट जीरो एट इंटू ट्वेंटी यानी कि वन पॉइंट सिक्स। ये तो आ गया स्टैटिक और काइनेटिक फ्रिक्शन। अब देखो आपने फोर का फोर्स लगाया, मैं मान लेता हूँ सिस्टम साथ चल रहा होगा, तो कॉमन एक्सेलरेशन कितना आएगा सिस्टम का, ये आएगा four upon two plus four यानी कि two by three. Two by three का एक्सेलरेशन आ रहा है कॉमन। तो अब लिमिट कौन डिसाइड करेगा, लिमिट तो फोर डिसाइड करेगा, इसको चलाने का काम कौन करेगा, एफ एस। तो जो कैपिटल एम का मैक्सिमम एक्सेलरेशन हो सकता है वो कितना आएगा, one point six divide by four यानी कि पॉइंट फोर। पॉइंट फोर जो है वो मैक्सिमम पॉसिबल एक्सेलरेशन हो सकता है किसका, इसका एम का, कैपिटल एम का। लेकिन कॉमन एक्सेलरेशन टू बाई थ्री है तो ऑलमोस्ट पॉइंट सिक्स सेवन है, तो पॉइंट सिक्स सेवन का एक्सेलरेशन कैपिटल एम को तो मिल ही नहीं सकता इसका मतलब। तो इसका मतलब क्या है, स्लाइडिंग हो जाएगी, है ना। तो यहाँ पे हमें स्लाइडिंग के केस में फिर क्या करना है, काइनेटिक फ्रिक्शन लगाना है। तो अब इस पे काइनेटिक फ्रिक्शन देखो, इस पे तो लग जाएगा पीछे कितना वन पॉइंट सिक्स टू, और इस पे एफ कितना आ जाएगा फोर, है ना। और ये फोर इस पे काइनेटिक फ्रिक्शन आगे लगेगा तो कितना आ जाएगा वन पॉइंट सिक्स। अब देखो इसका एक्सेलरेशन कितना आएगा, स्मॉल ए, ए वन मान लेता हूं और इसका मैं ए टू मान लेता हूं। तो ए वन कितना आ जाएगा four minus one point six by two यानी कि टू पॉइंट फोर बाई टू यानी कि वन पॉइंट टू। ए टू बड़े वाले का एक्सेलरेशन कितना आएगा वन पॉइंट सिक्स बाई फोर यानी कि पॉइंट फोर, है ना। तो one point two acceleration of small M one point two आ गया। उसके बाद एक्सेलरेशन ऑफ कैपिटल एम कितना आ जाएगा पॉइंट फोर, है ना, सही है। Acceleration of M with respect to capital, देखो विद रेस्पेक्ट टू रिलेटिव निकालना है, यानी कि A relative A one minus A two, दोनों आगे जा रहे हैं तो one point two minus point four तो कितना हो जाएगा पॉइंट एट, तो पॉइंट एट ये भी सही है। और acceleration of capital M and small M with respect to ground common तो आएगा ही नहीं, तो मेरा फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों सही है इस केस में, कोई कंफ्यूजन इसमें। इसका आते हैं फोर्थ क्वेश्चन पे। फोर्थ क्वेश्चन में आपको यहाँ पे देखो एक अच्छा क्वेश्चन है, आपको यहाँ पे दो ब्लॉक दिए हुए हैं, है ना, और इनमें आपको ये बताना है कि ए का एक्सेलरेशन क्या होगा, उस पर नॉर्मल रिएक्शन क्या होगा, वो सब चीजें, ठीक है। चलो एक बार सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। अब इनमें मासेस तो नहीं दिए हुए ना, तो मैं ऐसा करता हूं इसको m2 और इसको m1 मान लेता हूं, ठीक है। सारी सरफेस स्मूथ है, इसका मतलब ये एक्सेलरेशन ए से आगे जा रहा होगा, है ना, मान लिया है बी से आगे जा रहा होगा, ठीक है। और ये ए एक्सेलरेशन इसका मैं मान लेता हूं विद रेस्पेक्ट टू बी, तो एक्सेलरेशन ऑफ बी मैं कितना मान रहा हूं small b, acceleration of A में क्या मान रहा हूं स्मॉल ए, लेकिन ये है विद रेस्पेक्ट टू ग्राउंड, है ना। और ये जो मैंने माना वो किसके रिलेटिव माना, विद रेस्पेक्ट टू वेज, है ना, वेज के रिलेटिव मैंने मान लिया, ठीक है। चलो एक बार इसको डायग्राम को अच्छे से बनाता हूं। ये M2, ये M1, इसका B और इसका A। देखो जो एक्सेलरेशन मैंने माना है A, वो मैंने किसके रिलेटिव माना है, विद रेस्पेक्ट टू वेज। तो वेज के रिलेटिव जब सोचेंगे तो अपन को स्यूडो फोर्स लगाना पड़ेगा ना, तो स्यूडो फोर्स लगाएंगे तो इस पे स्यूडो फोर्स लग जाएगा m इंटू बी, ओके। और इस पे और कौन सा फोर्स लग रहा है, mg, एक कौन सा लग रहा है, नॉर्मल, ठीक है। अब इसको जो a एक्सेलरेशन देगा वो कौन देगा, वो तो देगा ये इन दोनों का कंपोनेंट। तो a एक्सेलरेशन आ जाएगा mg sin theta plus mb cos theta, है ना, डिवाइड बाय m। तो ये आ जाएगा g sin theta plus b cos theta, ये तो स्मॉल ए आ गया। अब स्मॉल ए जो एक्सेलरेशन, देखो केवल ब्लॉक को देखना, उसमें एक तो स्मॉल ए एक्सेलरेशन है, एक बी एक्सेलरेशन भी तो है, ठीक है। अब स्मॉल ए और बी, अब इस ए के मैं दो कंपोनेंट करता हूं, ये एंगल थीटा है तो ये क्या आएगा, ए कॉस थीटा, और ये क्या आएगा, ए साइन थीटा। तो देखो अब यहाँ पे एक्सेलरेशन जो वन का नेट एक्सेलरेशन आएगा with respect to ground, with respect to ground क्या हो जाएगा, b minus a cos theta का square plus a sine theta का स्क्वायर। तो ये आएगा b square plus a square minus of two a b cos theta, ठीक है। अब बी स्क्वायर की जगह तो बी स्क्वायर लिख दो, ए स्क्वायर की जगह क्या लिखोगे आप, g sine theta plus b cos theta का स्क्वायर माइनस, है ना, माइनस आ रहा है टू ए की जगह g sine theta b cos theta, ये तो ए की वैल्यू, फिर बी कॉस थीटा, तो ये रूट लगा दो इस पे। अब ये कितना आ जाएगा देखो, b square g square sine square theta b square cos square theta plus of two G B sine theta cos theta minus of two G B sine theta cos theta plus two B square cos square theta, ठीक है। तो देखो यहां पे ये तो कट जाएगा, तो यहां पे मेरे पास क्या आ रहा है, g square sine square theta plus b square, है ना, और इसको आप सॉल्व करेंगे तो ये three b square cos square theta आ रहा है, plus B square और आ रहा है, है ना। तो इतना चीजें बच रही। तो देखो एक्सेलरेशन ऑफ ए में जी साइन थीटा के अलावा कोई चीज आप जोड़ ही तो रहे हो, है ना। इसका मतलब कंफर्म बात है कि जो ए वन है वो जी साइन थीटा से तो ज्यादा आएगा ही सही, है ना। तो ये सिंपल सी बात है, इस कैलकुलेशन से पता लग गया कि जो ए वन है, जो ए है उसका acceleration with respect to ground जो है वो जी साइन थीटा से ज्यादा होगा, है ना। तो फर्स्ट ऑप्शन तो सही हो रहा है अपना। अब ये पूछ रहे हैं कि नॉर्मल जो है वो क्या होगा, है ना। तो देखो हमें ये पता है कि नॉर्मल के लिए तो सिंपल आपको क्या करना है, एन जो होगा वो m g cos theta minus m a sine theta, ऐसे निकालेंगे ना, वही वाई कंपोनेंट रिजोल्व कर लो इनके, तो एम जी कॉस थीटा से कम आएगा ये तो, तो फर्स्ट और फोर्थ इसका सही हो जाएगा। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा बेटा, फर्स्ट और फोर्थ, ठीक है। तो ये अपना फोर्थ क्वेश्चन हो गया। आते हैं हम हमारे फिफ्थ क्वेश्चन पे। फिफ्थ क्वेश्चन में देखो आपको यहाँ पे एक कॉन्टेक्ट सरफेस सारी स्मूथ दी गई है और आपको एक फोर्स लगाया गया एफ। तो ये बोल रहे हैं कि कितना फोर्स रिक्वायर्ड है इसको उठाने के लिए। तो देखो यहाँ एक नॉर्मल रिएक्शन आएगा, यहाँ भी एक नॉर्मल रिएक्शन आएगा। इस नॉर्मल रिएक्शन का एंगल कितना बनेगा इधर से भी 37, है ना। तो अब ये 37 अगर ये है तो इसका एक कंपोनेंट क्या आएगा, एन कॉस 37, वो एक कंपोनेंट इसके एमजी को बैलेंस करेगा ना, तो एन कॉस 37 बराबर एमजी, तो एन कितना हो जाएगा five by four M G. ये तो मैंने किसको सॉल्व किया, बी के लिए। अब बी तब उठेगा जब नॉर्मल इतना होगा। अब नॉर्मल इतना हो तो उसके लिए ए को सॉल्व कर लो। आप देखो ए को सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, इस पे इस पे नॉर्मल you लग रहा था ना, तो इस पे नॉर्मल का जो कंपोनेंट आएगा आप देखो ये तो 37 है ना। बी का एफबीडी ऐसे बनेगा, देखो बी का एफबीडी ऐसे था, इस पे नॉर्मल you लग रहा था ना, तो उस नॉर्मल का एन कॉस 37 इधर आएगा और इधर से इस पे लगने वाले एमजी को बैलेंस करेगा, ठीक है। अब इस पे देखो ये क्या आएगा, एन साइन 37, ये किसको बैलेंस करेगा, इधर से एफ को, तो एफ बराबर एन साइन 37, एन कितना है five by four M G three by five, तो ये कितना आ जाएगा three by four M G. मतलब आपको फोर्स जो है वो कितना लगाना पड़ेगा, three by four M G लगाना पड़ेगा। एफ कम से कम इतना लगाओगे, जब आप एफ इतना लगाओगे three by four M G तो नॉर्मल कितना आएगा five by four M G, और वो नॉर्मल फिर वो इस एम जी को लिफ्ट कर देगा, ठीक है। अभी बोल रहे हैं जब दोनों ब्लॉक स्टेशनरी है तो force exerted by block A on ground, by ground on A. अब देखो ए पे ग्राउंड कितना फोर्स लगाएगा, देखो ये वाला फोर्स पूछा है ग्राउंड का, तो ग्राउंड कितना फोर्स लगाएगा, तो देखो इसमें ग्राउंड फोर्स लगाएगा एक तो इस ए का खुद का वेट प्लस इस नॉर्मल का वाई कंपोनेंट, तो ये आ जाएगा m g plus N cos thirty seven। N cos thirty seven कितना है इसमें, एन कॉस 37 जो है, अच्छा एफ के टर्म्स में देना ना अपन को आंसर, तो एफ के टर्म्स में देना है तो एम जी प्लस, अब नॉर्मल को मैं लिखूंगा, देखो एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी अपने पास यहां से, एफ बराबर एन साइन 37 ये आया, तो एन कितना आ जाएगा F upon three by five, तो यहां लिख दो m g plus F upon three by five upon four by five, तो ये कितना आ जाएगा m g plus four by three F. ये नॉर्मल बाय ग्राउंड, तो ग्राउंड की वजह से नॉर्मल कितना आएगा m g plus four by three F. अब उसके बाद acceleration of block A is rightward, then acceleration of block B किधर होगा। मान लो अगर अपन ने इतना फोर्स लगाया है ना, इतना लगाएंगे तब तो खाली ये बैलेंस होगा बी का वेट, अगर इससे ज्यादा लगाओगे तो क्या होगा, तो फिर ये ए आगे चलेगा और बी ऊपर चलेगा। तो अब इस केस में वो पूछ रहे हैं कि एक्सेलरेशन कैसे निकालोगे, तो देखो ये अगर ए से जा रहा है और मान लिया ये बी से जा रहा है, तो जो कॉन्टेक्ट सरफेस के परपेंडिकुलर कंपोनेंट होते हैं एक्सेलरेशन के वो इक्वल होने चाहिए। तो देखो कॉन्टेक्ट सरफेस के परपेंडिकुलर कंपोनेंट इक्वल करने हैं बस, तो ये ए है ना, तो ये आएगा आपके पास ए साइन 37, और अगर ये बी है तो ये बी का परपेंडिकुलर कंपोनेंट क्या आएगा बी कॉस 37। तो इनका कांटेक्ट बना रहे उसके लिए कंडीशन क्या है कि ये दोनों परपेंडिकुलर कंपोनेंट एक्सेलरेशन के इक्वल हों, मतलब कि ए साइन 37 और बी कॉस 37 इक्वल हों। तो ये कितना हो जाएगा A three by five B four by five, तो बी एक्सेलरेशन किधर आ जाएगा ए थ्री बाई फोर। तो इसका मतलब जो बी का एक्सेलरेशन आएगा वो थ्री बाई फोर होगा, ऊपर की तरफ थ्री बाई फोर आ रहा है। तो अपना कौन कौन सा ऑप्शन सही है इसका, फर्स्ट, सेकेंड और फोर्थ। कोई कंफ्यूजन इसमें? तो फिफ्थ का फर्स्ट सेकेंड फोर्थ आ गया। इसके बाद आते हैं हम सिक्स क्वेश्चन पे। चलो सिक्स क्वेश्चन की बात करते हैं। सिक्स क्वेश्चन में आपको यहाँ पर एक पॉइंट थ्री केजी का एक ब्लॉक दिया हुआ है, इसको ऊपर की तरफ स्लाइड करवा रहे हैं धीरे धीरे और फिर बाद में उसको नीचे फिसलने के लिए छोड़ देते हैं, है ना, तो वापस वो नीचे आ जाएगा। इस दौरान आपको बताना है कि टोटल फोर्स ने कितना वर्क किया ऊपर ले जाने के दौरान और फ्रिक्शनल फोर्स ने राउंड ट्रिप में कितना वर्क किया, ठीक है। तो देखो सबसे पहले बात करते हैं, यहाँ पे डेटा एक बार देख लेते हैं। एक इंक्लाइन प्लेन है, ब्लॉक का मास कितना है m बराबर पॉइंट थ्री, उसको धीरे धीरे ऊपर ले जाना है, है ना। तो धीरे धीरे ऊपर ले जाने में हमें किस किस का अगेंस्ट वर्क करना पड़ेगा, m g sine theta plus mu m g cos theta, friction के अगेंस्ट भी, है ना। तो इस दौरान वर्क कितना आएगा, तो work done by force, force into displacement, force की वैल्यू क्या आएगी, m g sine theta plus mu m g cos theta into displacement, है ना। एम जी को बाहर निकाल लो, sine theta plus mu cos theta into displacement. देखो अब इसमें डिस्प्लेसमेंट कितना दिया हुआ है, 10 मीटर, तो ये इंक्लाइन है, 5 मीटर इसकी हाइट है, तो ये साइन थीटा इससे क्या बन जाएगा, फाइव बाई टेन यानी कि वन बाई टू, तो थीटा कितना आएगा 30, तो थीटा 30 आ जाएगा, तो यहाँ थीटा 30 डाल दो। एम कितना है, एम है 0.3, जी कितना लेना है, जी 9.8 लेना है, साइन थीटा कितना हो जाएगा वन बाई टू, म्यू, म्यू की वैल्यू कितनी है, म्यू की वैल्यू है 0.15, तो 0.15 रूट थ्री बाई टू, और डिस्प्लेसमेंट कितना आएगा 10, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा three into nine point eight, one by two, one plus point one five, one point seven three two. अब इसमें कैलकुलेशन अप्रॉक्स कर लोगे तो आपको यहाँ पे सॉल्व करने पे पता है क्या मिल जाएगा, आपका आंसर मिल जाएगा इसमें। तो आपका आंसर जो आएगा इस केस में सॉल्व करने पे वो आ जाएगा 18.51 का ऑप्शन, ठीक है। इसको सॉल्व करोगे तो आपके पास 18.51 आ जाएगा, तो मेरा सेकंड ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। ओके, अब इसका जो बोलते हैं कि फ्रिक्शन का वर्क कितना आएगा राउंड ट्रिप में, तो देखो फ्रिक्शन ऊपर जाते वक्त भी नेगेटिव काम करेगा, नीचे आते वक्त भी नेगेटिव काम करेगा, तो work done by friction overall negative है, कितना है mu m g cos theta into two times of displacement, भाई एक बार ऊपर जाने का एक बार नीचे आने का, तो म्यू कितना है 0.15, एम 0.3, जी की वैल्यू 9.8, cos theta root three by two, और ये आएगा 20, टू एस मतलब 20। इसको जब आप सॉल्व करोगे तो आपके पास जो वैल्यू आएगी सॉल्व करने पे वो आएगी 7.6 जूल। ओके, अब कैलकुलेशन अप्रोक्सीमेशन से कर लो क्योंकि आपको तो यहाँ पे ऑप्शन दूर दूर दिए हुए हैं ना, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो आपका 7.6 जूल इसमें फ्रिक्शन का वर्क हो जाएगा, कोई कंफ्यूजन। अगला आता है सेवंथ। सेवंथ में आपको एन ए और एन बी नॉर्मल रिएक्शन है by corner A and B on stationary sphere of mass M. तो आपको बताना है कि इनमें रिलेशन क्या होगा। देखो सिंपल सी बात है, ये लगेगा बी का नॉर्मल, ये लगेगा ए का नॉर्मल, और ये एंगल्स भी ऐसे बनेंगे, ये बनेगा 30, ये बनेगा 60, और एम जी किधर लगेगा नीचे। तो देखो है ना, ऐसे अब इसका एफबीडी बनाते हैं। इस पॉइंट पे एम जी डाउनवर्ड लग रहा है, एन ए एन बी, थर्टी सिक्सटी। अब कंपोनेंट करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, एन ए साइन सिक्सटी, ये क्या हो जाएगा एन बी साइन थर्टी, ये क्या हो जाएगा एन बी कॉस थर्टी, और ये क्या हो जाएगा एन ए कॉस सिक्सटी। तो एन बी कॉस थर्टी यानी कि root three by two plus N A cos sixty यानी कि वन बाई टू मिला के किसको बैलेंस करेंगे, एम जी को, है ना। ये तो वाई डायरेक्शन में एक इक्वेशन बन जाएगी। एक्स डायरेक्शन में क्या इक्वेशन बनेगी, एन बी बाई टू बराबर N A root three by two. तो इससे एक इक्वेशन क्या बन जाएगी मेरे पास, N A into root three बराबर एन बी, ये दूसरी इक्वेशन। तो बेटा यहां पर अपनी जो दोनों इक्वेशन है इसको अपन सॉल्व करेंगे तो देखो क्या आएगा, N B root three plus N A बराबर टू एम जी, मैं टू को इधर लेके आ गया, एन बी की वैल्यू डाल दो root three N A plus N A बराबर वॉट, टू एम जी। तो इससे क्या आएगा मेरे पास, फोर एन ए बराबर टू एम जी। तो एन ए कितना आ जाएगा, टू एम जी बाई फोर यानी कि एम जी बाई टू। तो एन ए तो है एम जी बाई टू, ये आ गया, एक ये रिलेशन मैच कर रहा है, एक एन बी और मैच करना है ना, तो एन बी कैसे निकालेंगे अपन, उससे निकाल लेते हैं, एन बी बराबर root three N A root three M G by two. तो ऐसा तो ऑप्शन है ही नहीं यहाँ पे, तो, तो ये फोर्थ गलत हो जाएगा, फर्स्ट गलत हो जाएगा। तो सेवंथ का क्या आ जाएगा अपने पास, टू और थ्री। कोई कंफ्यूजन इसमें? ये सेवंथ का आ जाएगा टू और थ्री। आगे बढ़ते अपन एट्थ क्वेश्चन पे। एट्थ क्वेश्चन में आपको यहाँ पर है ना, आपको यहाँ पे फाइव के जी के ब्लॉक को रिलीज किया जाता है, आपको बताना है कि पुली और स्प्रिंग सब मास ले तो एक्सेलरेशन ऑफ ब्लॉक बताना आपको क्या क्या होगा। देखो मैं मान लेता हूं कि जैसे मैंने इसको रिलीज किया है टेंशन और ये फिफ्टी, तो ये इसको नीचे चलाने का काम कर रहा होगा ए। बी का एक्सेलरेशन मैंने मान लिया, बी कितना है ये हंड्रेड, तो ये टी है ना। अब इधर कितना आएगा टू टी और टू टी, ठीक है, और इधर कितना है ए टी। देखो अगर मैं इस ए को नीचे चला रहा हूं, भाई ए नीचे चलेगा तभी तो इन बी और सी में भी कुछ कुछ एक्सेलरेशन आएगा। ए नीचे तभी चल सकता है जब टेंशन फिफ्टी से कम हो। अगर टेंशन फिफ्टी से कम हुआ तो मैं इक्वेशन क्या बनाऊंगा, फिफ्टी माइनस टी बराबर फाइव ए। अगर टेंशन फिफ्टी से कम है तो क्या वो हंड्रेड वाले ब्लॉक को लिफ्ट कर पाएगा? कभी नहीं कर पाएगा। तो इसका मतलब एक्सेलरेशन, इसका मतलब टेंशन लेस देन फिफ्टी, इसका मतलब बी कैन नेवर राइज।
बी को कभी भी लिफ्ट नहीं किया जा सकता, है ना। तो बी का एक्सेलरेशन तो कितना आ जाएगा, हमेशा जीरो ही आएगा ना, ये तो सही हो गया। अब मैं सी का एक्सेलरेशन देखो, टेंशन जो है वो 50 से कम है, लेकिन टेंशन का डबल तो 80 से ज्यादा हो सकता है ना, और होना ही पड़ेगा, तो ये सी ऊपर जाएगा। अब देखो एक्सेलरेशन ए का कितना है, और ये तो ए के लिए बना दी मैंने इक्वेशन, है ना। अब सी के लिए क्या बनेगी, टू टी माइनस एटी बराबर एट इंटू सी, ये दूसरी इक्वेशन। अब इसके बाद मैं एक्सेलरेशन की कंस्टेंट बनाऊंगा, तो सी से अगर ये सी ऊपर आएगा तो ये पुली भी सी से नीचे जाएगी। अब ये पुली अगर सी से नीचे आ रही है तो दोनों हिस्से सी से नीचे, ये ए से नीचे आ रहा है तो ए बढ़ाने का काम कर रहा है, दोनों सी घटाने का काम कर रहे हैं, बराबर जीरो, तो ए बराबर टू सी, ये मेरे पास तीसरी इक्वेशन आ जाएगी कंस्टेंट की, तो ए बराबर टू सी, फोर्थ भी करेक्ट है। अब एक्सेलरेशन ऑफ ए निकालना है, एक्सेलरेशन ऑफ ए कैसे निकालोगे, यहाँ डेटा पुट करेंगे अपन, है ना। तो 50 minus T upon five twice of C की वैल्यू क्या जाएगी मेरे पास, और two T minus of eighty upon eight, तो ये आ जाएगा मेरे पास four T minus one sixty by eight ten minus T by five, है ना। तो ये आठ से कितनी बार कट जाएगा, रुको जस्ट मिनट, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं पहले ना। तो eight fifty minus T ten two T minus eighty, ये हो जाएगा चार सौ माइनस आठ T twenty T minus eight hundred, तो ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी एट टी बराबर ट्वेल्व हंड्रेड, तो टी कितना आ जाएगा twelve hundred by twenty eight, चार से काटोगे तो तीन सौ बाई सेवन, यानी कि थर्टी जी बाई सेवन, ऐसा कुछ, ठीक है। तो टेंशन आएगा थर्टी जी बाई सेवन या थ्री हंड्रेड बाई सेवन। अब इसमें ए की वैल्यू निकालनी है, तो एक्सेलरेशन ऑफ ए कितना आ जाएगा fifty minus three hundred by seven by five, ये ए की वैल्यू है, तो आ जाएगा fifty by seven by five, यानी कि ये कितना बचेगा आपके पास जी बाई सेवन। तो ए का एक्सेलरेशन जी बाई सेवन आ रहा है, ए का जी बाई सेवन आएगा तो सी का कितना आएगा, वो रिलेशन था ना मेरे पास, सी आ जाएगा A by two, A by two यानी कि G by seven by two, G by seven को जी को काटोगे तो कितना बचेगा फाइव बाई सेवन बच जाएगा। तो ये मेरे इसके चारों ऑप्शन सही है, है ना। तो एट्थ के चारों ऑप्शन सही हो जाएंगे, कोई कंफ्यूजन बेटा यहाँ तक। अगला आता है नाइन्थ क्वेश्चन।
नाइन्थ क्वेश्चन की बात करेंगे तो नाइन्थ क्वेश्चन में आपको एक प्लैंक दिया हुआ है टेन के जी मास का, टू के जी का ब्लॉक इस पे रखा हुआ है। प्लैंक और प्लेन दोनों फ्रिक्शनलेस है, फ्रिक्शन कोएफिशिएंट जो है वो ब्लॉक और प्लैंक में पॉइंट फाइव का है। सिक्सटी न्यूटन का फोर्स हॉरिजॉन्टल लगा है। सबसे पहले देखो कि इसमें कॉमन एक्सेलरेशन कितना आ सकता है। ए कॉमन जो आएगा वो आएगा आपके पास sixty upon two plus ten, that is five. अब ये दिखाओ कि फ्रिक्शन की लिमिट क्या है, म्यू इंटू एन ए। ए मतलब ऊपर वाले को ए मान लेता हूं, नीचे वाले को बी मान लेता हूं, ठीक है। तो पॉइंट फाइव इंटू ट्वेंटी टेन, तो टेन न्यूटन लिमिटिंग फ्रिक्शन है। टेन न्यूटन की वजह से इस पे कितना मैक्सिमम एक्सेलरेशन आ सकता है, एक्सेलरेशन मैक्सिमम जो आएगा ए का वो कितना आएगा, टेन बाई टू फाइव। मतलब ऑब्वियसली बात है फाइव का एक्सेलरेशन आ रहा है, इसका मतलब ये इस पे फोर्स भी कितना लग रहा है, फ्रिक्शन मैक्सिमम लग रहा है, है ना। तो फाइव का फ्रिक्शन मैक्सिमम लग सकता है और फाइव का एक्सेलरेशन फ्रिक्शन दे सकता है और उतना ही मिल रहा है। तो इस केस में acceleration of two is less than गलत आ गया, acceleration of both two and ten is five सही है। फर्स्ट टू सेकेंड में फ्रिक्शन दो केजी मास पे कितना वर्क करेगा, देखो डिस्प्लेसमेंट निकाल लो, हाफ ए टी स्क्वायर, कितना डिस्प्लेसमेंट आया दस मीटर, तो दस मीटर का डिस्प्लेसमेंट आ गया। फोर्स ऑफ फ्रिक्शन का वर्क पूछा है ऑन ए, तो देखो फ्रिक्शन जो है वो तो इस पर आगे लग रहा है, डिस्प्लेसमेंट भी आगे आ रहा है, तो ये क्या रहेगा फ्रिक्शन इंटू डिस्प्लेसमेंट, फ्रिक्शन कितना है टेन इंटू टेन, कितना आएगा हंड्रेड जूल वर्क। तो हंड्रेड जूल वर्क आएगा फर्स्ट सेकंड में। और total work done by friction on system is negative नहीं, फ्रिक्शन जितना ऊपर वाले पे पॉजिटिव वर्क कर रहा है उतना ही वो पीछे इस पे भी तो लग रहा है, तो जितना वो ए पे पॉजिटिव वर्क कर रहा है प्लस हंड्रेड, बी पे उतना ही माइनस हंड्रेड भी करेगा, इसलिए उसका टोटल वर्क जीरो आएगा, ना कि नेगेटिव। नेगेटिव ऐसे गलत हो गया, अगर जीरो होता तो सही आता, तो ये गलत है। तो मेरा इसका नाइन्थ का कौन सा ऑप्शन है, टू और थ्री। अगला आता है टेंथ, चलो टेंथ पे आते हैं। टेंथ में आपको यहाँ पे एक सिस्टम दिया हुआ है जिसमें सरफेसेस फ्रिक्शनलेस है। Block of mass M one K G है और इसका मास फोर के जी है, तो ये तो है वन और ये कितना है फोर। अब ये टेन के जी का एक्सेलरेशन है, system is given initial acceleration ten, horizontal force इस पे लगाया। ब्लॉक डज नॉट स्लिप, देखो ब्लॉक नहीं फिसल रहा है, फ्रिक्शनलेस है ना, है ना, फ्रिक्शनलेस पे नहीं फिसलता तो उसके लिए एक्सेलरेशन जो है वो जी टेन थीटा होना चाहिए। अब ये कितना दिया है टेन, जी कितना होता है टेन, तो इसका मतलब ऑब्वियसली बात है टेन थीटा कितना आएगा, थीटा बराबर फोर्टी फाइव डिग्री।
तो थीटा आएगा 45 degree. Value of external force on system, देखो इतना एक्सेलरेशन देने के लिए आपको एक्सटर्नल फोर्स कितना लगाना पड़ेगा, फोर प्लस वन इंटू टेन, यानी कि 50 न्यूटन लगाना पड़ेगा, सही बात है। Work done by normal force is ground frame on the block in root three second is, तो ग्राउंड फ्रेम में कितना वर्क होगा, है ना, नॉर्मल ग्राउंड फ्रेम में कितना वर्क करेगा रूट थ्री सेकेंड में। तो देखो नॉर्मल जो है वो कितना लगेगा, सबसे पहले तो इस केस में नॉर्मल जो आता है वो आता है एम जी सेक थीटा, है ना। ये क्वेश्चन काफी कॉमन है, ए बराबर जी टेन थीटा, तो उस केस में normal M G sec theta आता है, तो नॉर्मल लगेगा ऐसे। अब नॉर्मल जो लग रहा है वो ऐसे लग रहा है, उसका एक्स कंपोनेंट कितना आएगा, देखो ये थीटा है तो ये भी थीटा, तो नॉर्मल का एक्स कंपोनेंट आएगा एन साइन थीटा, तो N sine theta into displacement, यही होगा नॉर्मल के एक्स कंपोनेंट का वर्क। नॉर्मल कितना आएगा, M G sec theta into sine theta, और डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगा, हाफ ए टी स्क्वायर। तो एम कितना है वन, जी कितना है टेन, सेक 45 की वैल्यू क्या होती है, टेन फोर्टी, सेक 45 होता है अपने पास रूट टू, साइन 45 क्या हो जाएगा वन बाई रूट टू, ठीक है, और हाफ एक्सेलरेशन है टेन, रूट थ्री का स्क्वायर तीन, तो ये कितना आएगा मेरे पास सौ इंटू तीन डिवाइड बाई टू, डेढ़ सौ आ रहा है। इसका तो नॉर्मल का एक्स कंपोनेंट डेढ़ सौ जूल वर्क करेगा, ये भी बात सही है। और नॉर्मल रिएक्शन कितना आएगा, नॉर्मल रिएक्शन आएगा M G sec theta, M G यानी कि टेन सेक रूट टू यानी कि सेक थीटा फोर्टी फाइव, ये आ गया। तो ये अपने एमसीक्यूज के चारों क्वेश्चन कंप्लीट हुए, है ना। इसके इसमें भी चारों ऑप्शन सही है ना, तो दस क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं एमसीक्यू के, है ना। इसके बाद हम आते हैं हमारे इंटीजर वाले पार्ट पे। अब आपको इंटीजर में आपको दो ब्लॉक दिए हुए टू और थ्री के, है ना, प्लेस साइड बाय साइड जिस तरह से इनको रखा गया है। एक फोर्स जो है वो दो केजी के ब्लॉक पे इस तरह से डायग्राम के अकॉर्डिंग लगाया गया है। कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन जो है वो दोनों में सेम है और पॉइंट वन के इक्वल है। तो नॉर्मल रिएक्शन कॉन्टेक्ट फोर्स बताना है टू केजी का ऑन थ्री केजी, है ना। चलो अब इसमें नॉर्मल कॉन्टेक्ट फोर्स आपको बताना है। तो सबसे पहले देखो अब इसमें, और जी की वैल्यू टेन आपको लेनी है जो कि यहाँ मेंशन किया हुआ है। तो अब देखो इसमें आपको सबसे पहले तो इसमें देखना है कि इनका ओवरऑल जो एम जी साइन थीटा है वो कितना कितना आएगा। इसका तो आएगा M G sine theta, three K G वाले का एम जी साइन थीटा कितना आएगा एटीन, है ना, और इसका कितना आएगा ट्वेल्व, ठीक है। अब इनके ये वाले कंपोनेंट कितना आ जाएंगे, ये आ जाएगा एम जी कॉस थीटा, तो ये आएगा ट्वेंटी फोर, और इसका mg cos theta आएगा 16। तो इसकी वजह से फ्रिक्शन कितना आ जाएगा, है ना। अब फ्रिक्शन आएगा इस पे तो आएगा आपके पास 2.4 और इस पे F2 कितना आ जाएगा 16 इंटू पॉइंट वन है ना, हाँ तो ये 1.6। तो देखो 18 और 20 तो चलाने का काम कर रहे हैं, ठीक है, और इसमें आपने 20 न्यूटन का और धक्का दे दिया, तो टोटल चलाने वाला फोर्स कितना हो गया 18 और 12 30 और 20 50। उसमें से फ्रिक्शन कितना है आपके पास, फ्रिक्शन आ जाएगा आपके पास, <clears throat> friction आएगा इसमें ये 2.4 और ये, तो टोटल नेट फ्रिक्शन कितना आ जाएगा मेरे पास 4 न्यूटन। तो देखो एक्सेलरेशन कितना आएगा सिस्टम का, 18 प्लस 12 प्लस 20 माइनस का 4 डिवाइड बाई 5, तो आएगा 50 माइनस 4 डिवाइड बाई 5, 46 बाई 5 आ गया एक्सेलरेशन। अब ये एक्सेलरेशन अगर आ रहा है तो इस 3 केजी वाले को एक्सेलरेशन कौन देगा? आप खाली 3 केजी वाले का डायग्राम बनाना है। 3 केजी वाले को चलाने का काम कौन कर रहा है, 18 है ना, 18 न्यूटन। फ्रिक्शन इस पे कितना लग रहा है 2.4, नॉर्मल और इसको धक्का देगा और इसका एक्सेलरेशन कितना आना चाहिए, ये इसको सॉल्व करोगे ना आप तो ये 9.2 आएगा, तो 9.2 का एक्सेलरेशन इसको मिलना चाहिए। तो देखो कैसे आएगा, 18 प्लस नॉर्मल माइनस 2.4 बराबर 3 इंटू नाइन पॉइंट टू, तो ये कितना हो जाएगा मेरे पास 18, इसमें माइनस करो तो ये जाएगा 15.6 प्लस नॉर्मल, 15.6 प्लस नॉर्मल, और ये कितना हो जाएगा नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस पॉइंट छः। तो इससे नॉर्मल कितना आ जाएगा, आप 27.6 में से 15.6 को माइनस करोगे तो ये कितना आ जाएगा आपके पास, ये आ जाएगा आपके पास 12। तो नॉर्मल की वैल्यू आएगी 12। कोई कंफ्यूजन इसमें? उसके बाद आता है आपके पास सेकंड क्वेश्चन। ओके, एक बार नोट करें इसको। सेकंड क्वेश्चन में यहाँ पे आपको एक डायग्राम में एक का मास तो दिया है फोर एम, एक का मास दिया है एम। ये बोल रहे हैं कि इसको इनिशियली नेचुरल लेंथ में आपको इसने रेस से छोड़ दिया तो कितना मैक्सिमम एक्सटेंशन आएगा। देखो जब मैक्सिमम एक्सटेंशन आएगा तो इस तरह की कंडीशन बनेगी, ये, ये फोर एम जी। अब मैक्सिमम एक्सटेंशन के बाद इसकी फाइनल स्पीड वापस जीरो होनी चाहिए, इनिशियल स्पीड अगर जीरो है तो नहीं, इनिशियल स्पीड चाहे कुछ भी हो, मैक्सिमम एक्सटेंशन में स्प्रिंग के दोनों एंड्स की वेलोसिटी सेम होनी चाहिए। अब ये एक एंड तो हमेशा रुका हुआ है तो इसको भी रुकना पड़ेगा, ये एंड कब रुकेगा, जब ये ब्लॉक रुकेगा, ये ब्लॉक कब रुकेगा, जब ये रुके, तो इसका मतलब फाइनल स्पीड जीरो। तो ये जो इसमें एक्सटेंशन आया एक्स मैक्सिमम, तो ये जो स्प्रिंग में एनर्जी स्टोर हुई वो कहाँ से आएगी, फोर एम जी ने जितनी पोटेंशियल एनर्जी लूज की वही तो आएगी। तो एक्स मैक्सिमम कितना हो जाएगा, एट एम जी बाई के। तो एन की वैल्यू क्या आ जाएगी मेरे पास, एट। कोई कंफ्यूजन? तो सेकंड का आंसर एट हो जाएगा। उसके बाद आएगा थर्ड। थर्ड क्वेश्चन में, थर्ड क्वेश्चन में आपको वन और टू केजी के जो ब्लॉक दिए हुए हैं, ये वन केजी का है, है ना, और ये टू केजी का है। वन केजी मतलब इसका एमजी जो है ना, एक मिनट इसको मिटाता हूं मैं, हाँ अभी इसका मास है वन और इसका है टू, तो इस पे कितना लगेगा टेन एम जी, इस पे कितना लगेगा ट्वेंटी। फोर्स जो भी है यहाँ पे एफ बाई टू आएगा। तो जब भी ये लिफ्ट करे तो एफ बाई टू जो है वो greater than M one G से ज्यादा होना चाहिए। एफ बाई टू कितना है, two T, one into ten, इसका अंदर T greater than equals to ten. तो पहली बार टी टाइम पे जब ये कांटेक्ट लीव करेगा, है ना, तो वो टाइम की वैल्यू क्या होगी, टेन सेकेंड। ठीक है, तो अपना आंसर आ जाएगा टेन। उसके बाद आएगा फोर्थ में। फोर्थ में आपको यहाँ पे एक सिस्टम दिया हुआ है, इसमें टू एम जी का एक ब्लॉक है, टू एम का ब्लॉक है, और ये सिस्टम पूरा रेस्ट में है ना। देखो सिस्टम पूरा रेस्ट में है तो इसमें जो टेंशन आएगा वो किसको बैलेंस करेगा, इधर से एम जी को। इसका तो हिसाब किताब हो गया पूरा। फिर यही टेंशन इधर आएगा, यही टेंशन इधर भी आएगा, है ना, और यही टेंशन इधर भी आएगा। अब ये बड़े ब्लॉक टू एम को देखना बस, एक टेंशन इधर खींच रहा है, एक टेंशन इधर खींच रहा है, है ना, एक टेंशन इसको ऐसे दबा भी तो रहा है, ये पुली का जो ये वाला टेंशन है, प्लस टू एम जी भी इसको दबा रहा है। तो इस पे नॉर्मल कितना आएगा, नॉर्मल आएगा टू एम जी प्लस टेंशन, ये वाला टेंशन है ना ये, तो ये कितना आ जाएगा नॉर्मल बराबर थ्री एम जी। तो इसका मतलब अब ये रेस्ट पे कब रहेगा, जब जो टू टी है वो लिमिटिंग फ्रिक्शन से कम रहे तब ये रेस्ट पे रहेगा। टू टी, टी कितना है एम जी, और एफ लिमिटिंग कैसे लिखोगे आप, म्यू इंटू एन, म्यू, और ये कितना आएगा थ्री एम जी। तो म्यू की वैल्यू कितनी आएगी टू बाई थ्री। तो म्यू की मिनिमम वैल्यू अगर टू बाई थ्री है तो यहाँ एन का मतलब क्या हुआ थ्री। कोई कंफ्यूजन फोर्थ में? उसके बाद फिफ्थ की बात करते हैं। फिफ्थ में आपको यहाँ पे एक सिस्टम है जिसको पुश किया गया है एफ फोर से, और ये बोल रहे हैं कि सारी सरफेसेस स्मूथ है केवल बी और सी को छोड़ के, और बी और सी के बीच का कोएफिशिएंट जो है वो म्यू है। ये बोल रहे हैं कि कम से कम कितने फोर्स से धक्का दो ताकि, है ना, वो बी नहीं फिसले। अब बी नहीं फिसले तो देखो इसका मतलब बी को देखना, एम जी अगर नीचे लग रहा है तो इस पे फ्रिक्शन भाई mu M G mu into N लगेगा, और ये म्यू इंटू एन किसके बराबर होना चाहिए, एम जी के बराबर। तो नॉर्मल कितना आएगा, एम जी बाई म्यू, कम से कम मिनिमम फ्रिक्शन इतना तो आना ही चाहिए ना। नॉर्मल आएगा एम जी बाई म्यू। अब सी को चलाने का काम कौन कर रहा है, देखो सी को चलाने का काम वही नॉर्मल ही तो कर रहा है। तो इसका मतलब इस सी का एक्सेलरेशन कितना आएगा, N by two M. N कितना है, M G by mu by two M, तो ये कितना आ जाएगा, जी बाई टू म्यू। तो अब इसमें फोर्स सिस्टम पे कितना लगाना पड़ेगा, तो सिस्टम पे तो एक्सटर्नल फोर्स कितना लगाना पड़ेगा, M net into A. M net कितना है, five M G by two mu, तो ये आ जाएगा five by two M G by mu. तो कंपेयर करेंगे तो एन की जगह क्या आ रहा है, एन की जगह आएगा फाइव। ओके, ये फिफ्थ का आंसर हो गया। लास्ट आता है सिक्स्थ क्वेश्चन, ठीक है, चलो सिक्स पे आते हैं, नोट कर लो यहां तक बेटा। बच्चों अब आते हैं हमारे सिक्स क्वेश्चन पे। सिक्स क्वेश्चन में आपको एक एम मास का ब्लॉक दिया हुआ है जिसको एक अल्फा एंगल के इंक्लाइन पे रखा हुआ है। वेज जो है वो दो के एक्सेलरेशन से आगे जा रहा है। तो आपको बताना है एम अगर वेज के रिलेटिव रेस्ट पे, देखो वेज के रिलेटिव वेज तो एक मूविंग फ्रेम है ना एक्सेलरेटिंग, तो इस पे एक स्यूडो फोर्स लगा दो, है ना। स्यूडो फोर्स के दो कंपोनेंट आएंगे, एक तो आएगा M A sine L alpha और एक ही आएगा एम जी कॉस अल्फा, ये एंगल अल्फा बनेगा। इसी के साथ इसमें एक और कौन सा फोर्स लगेगा, एक लगेगा एम जी, तो एम जी का एक तो आएगा M G cos alpha, M G sine alpha. इसका इसमें एक और क्या आएगा, फ्रिक्शन, है ना। अब देखो इसमें फ्रिक्शन जो है वो रोकने का काम करेगा, तो फ्रिक्शन क्या आएगा, म्यू इंटू एन। तो इसका मतलब म्यू एन जो है, देखो म्यू एन जो है वो किसको बैलेंस करना चाहिए, M G sine alpha plus M G cos alpha को, ठीक है। तो म्यू कितना होना चाहिए, इसका मतलब M G sine alpha plus M G cos alpha. Normal क्या हो जाएगा, M G sine alpha minus of M A cos alpha, है ना। ये एम जी साइन अल्फा और M M A sine alpha आएगा बेटा ये तो, है ना। रुको, ये एम ए है ना, एम ए कॉस अल्फा और एम जी कॉस अल्फा, तो एम ए यहाँ एम ए कॉस अल्फा आएगा, है ना। तो एम जी साइन अल्फा और एम ए कॉस अल्फा, ठीक है। अब एम से एम तो काट दोगे तो ये क्या आ जाएगा आपके पास, जी, है ना, साइन अल्फा को लिखो tan alpha plus A है ना, और ये आ जाएगा G tan alpha, sorry M G cos, M G sine alpha minus M A cos alpha, है ना, और उल्टा लिख दिया मैंने, एम जी कॉस अल्फा आएगा यहाँ नॉर्मल में, और ये कितना आएगा एम ए साइन अल्फा। तो यहाँ पे आ जाएगा मेरे पास G minus A tan alpha, G की value ten, tan alpha one by five plus A की वैल्यू टू, टेन माइनस ए यानी कि टू वन फाइव फाइव, ये कितना आ जाएगा four upon four upon forty eight by five, तो ये कितना आ जाएगा म्यू बराबर फाइव बाई ट्वेल्व। तो म्यू बराबर फाइव बाई ट्वेल्व, तो यहाँ एन से कंपेयर करो तो एन की वैल्यू क्या आ जाएगी ट्वेल्व। ओके बेटा, तो ये यहाँ पे हमारा JEE का सेकंड पेपर और ओवरऑल DCM का फोर्थ पेपर कंप्लीट होता है। आई होप आपने अपने सारे कंसेप्ट अच्छे से अप्लाई किए होंगे। जो भी चीज़ें आपको यहाँ समझ में नहीं आई उनको आप नोट करें, आगे से ऐसी गलतियाँ ना होने दें। ओके बच्चों, thank you, all the best.